हेलो बच्चों, myself Tarachand, team math CLC Sikar. आज हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं हमारी Math-Chem 15 का सॉल्यूशन, और ये जो टॉपिक है हमारा ये है एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव से रिलेटेड। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं इसका क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 1 में देखिए हमें क्या करना है। The angle between the tangent line to the graph of the function f of x will be equal to 2 t से लेके x two t minus five d t at the point where the graph cut the x axis. देखिए क्या करना है आपको, angle between the tangents, tangents के बीच का एंगल फाइंड आउट करना है। कहां पर, जब ग्राफ हमारा एक्स एक्सिस को कट कर रहा है। तो देखिए क्या करेंगे, तो एक्स एक्सिस को जब कट कर रहा है वहां पर एंगल निकालना है टेंजेंट्स के बीच का। तो एक काम करते हैं कि आ, वो पॉइंट्स निकालते हैं पहले जहां पर ये फंक्शन एक्स एक्सिस को कट कर रहा है कि कौन सा पॉइंट होगा। तो उसके लिए हमें फंक्शन चाहिए होगा, तो हमने इसको इंटीग्रेट कर दिया टू टी माइनस फाइव, सो ये आ जाएगा हमारे पास two t square by two minus five t. इसमें लिमिट पुट कर दीजिए कहां से कहां तक, टू से लेकर के एक्स तक। कितना आएगा देखो, टू से टू कट जाएगा, इसमें वैल्यू पुट की एक्स, सो हमें मिलेगा x square minus five x minus, अब इसमें टू पुट कर देते हैं, सो टू पुट करेंगे कितना आएगा फोर, फोर माइनस का माइनस, यहाँ टू पुट करेंगे कितना आ जाएगा ten, so that will be equal to zero. ठीक है, ये क्या आ जाएगा हमारे पास, so this will be equal to x square minus five x minus six, x square minus five x, four minus ten minus six, so that is plus six will be equal to zero. ठीक है, <clears throat> ये फंक्शन है, और जब भी एक्स एक्सिस फंक्शन है मतलब ये वाई की वैल्यू है, ठीक है, और ये y की वैल्यू है, तो जहां पर भी x axis होगा वहां पर क्या होगा, y आपका क्या होगा, जीरो होगा। तो y को जब जीरो पुट करोगे इसके अंदर तो आपको क्या मिलेगा, x square minus five x plus six equal to zero. इसको हमने सॉल्व कर लिया, इसको सॉल्व किया तो हमें x की वैल्यूज मिली x बराबर टू एंड थ्री। ठीक है ना, इसके फैक्टर्स हो जाएंगे x minus two and x minus three. X equal to two comma three means two comma zero और थ्री कॉमा जीरो, ठीक है ना, इन पॉइंट्स के ऊपर क्या होगा आपके सामने, ये एक्स एक्सिस को प्रतिच्छेद करेगा। क्लियर। सो इन पॉइंट्स के ऊपर अगर टेंजेंट्स की स्लोप की बात करें तो वो क्या होगा हमारे पास में f dash x. So f dash x के लिए हमने इसको डिफरेंशिएशन किया, सो एफ डैश एक्स बराबर कितना आ जाएगा टू एक्स माइनस फाइव। ठीक है, तो इन दोनों पॉइंट्स के ऊपर आपको टेंजेंट्स ड्रॉ करनी है और उसके बीच का एंगल फाइंड आउट करना है। तो एट टू कॉमा जीरो पर अगर बात करें और मान लेते हैं कि उसकी स्लोप एम वन है, सो एम वन बराबर कितना हो जाएगा, इसमें टू पुट कर दीजिए, so that is four minus five that will be equal to minus one. और at x equal to three m कितना आ जाएगा, तो उसके लिए एम टू बराबर आ जाएगा हमारे पास six minus five that is one.
So minus one and one क्या है हमारे पास में, आ, इन दोनों पॉइंट्स पर खींची गई टेंजेंट्स के बीच की, आ, आ, उन टेंजेंट्स की जो ढाल होगी, उनकी जो स्लोप होगी वो होगी माइनस वन एंड वन। और अगर कोई भी दो रेखाओं की स्लोप माइनस वन और वन है, वन है तो एम वन एम टू बराबर कितना हो जाएगा, minus one. And that means वो जो दोनों रेखाएं होगी आपके सामने वो उन दोनों क्या होगी, एक दूसरे के परपेंडिकुलर होगी, और एक दूसरे के परपेंडिकुलर होगी तो हमारा जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा बच्चों पाई बाई टू। क्लियर है? तो उन स्पर्श रेखाओं के मध्य का जो कोण होगा, ठीक है, जहां पर एक्स अक्ष को प्रतिच्छेद कर रही है, ठीक है, वहां पर हमारे पास में एंगल कितना आएगा बच्चों, पाई बाई टू। और इस तरीके से हमारा जो फोर्थ ऑप्शन है इस क्वेश्चन का वही हो जाएगा सही आंसर। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं question number two. Question number two में देखो क्या करना है हमें। क्वेश्चन नंबर टू के अंदर हमें एक फंक्शन दिया गया है, f of x will be equal to sine two x minus x, और आपको बोला गया है कि इसका माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू के अंदर अधिकतम तथा न्यूनतम मानों का अंतर क्या होगा। ठीक है, हमें ये कैलकुलेट करना है, difference between the greatest and the least values of the function on this interval. ठीक है ना, इस इंटरवल के अंदर अगर x होगा तो हमें बताना है कि इसका अधिकतम और न्यूनतम जो मान होगा, इसकी ग्रेटेस्ट और जो लीस्ट वैल्यू होगी उनके जो मान होंगे उनका जो अंतर होगा वो कितना होगा, वो हमें फाइंड आउट करना है। ठीक है, अच्छा पहले देखिए अधिकतम और बाद में न्यूनतम है, मीन्स आपको मैक्सिमम माइनस मिनिमम निकालना है। इसमें बहुत सारे बच्चे मतलब ये इस चीजों को कंफ्यूज हो, सक, हो सकते हैं कि पहले किसको ले बाद में, तो पहले आपको अधिकतम को लेना और फिर न्यूनतम को लेना है। क्लियर है? तो चलिए चलते हैं, बात करते हैं आ, कैसे करेंगे इसको। सबसे पहले मैंने इसको डिफरेंशिएट किया, f dash x will be equal to आ जाएगा हमारे पास कितना, two time cos two x, sine का डिफरेंशिएशन कॉस और टू एक्स का टू और माइनस एक्स का डिफरेंशिएशन वन। तो एफ डैश एक्स बराबर two cos two x minus one, so यहां से हमें मिलेगा कॉस टू एक्स बराबर वन बाई टू। अगर एफ डैश एक्स को अगर अपन जीरो के बराबर करें या इसके क्रिटिकल पॉइंट्स की बात करें तो वो पॉइंट्स क्या क्या आते हैं, देखो माइनस पाई बाई टू से पाई बाई टू में, तो वन बाई टू कब होता है बच्चों, ये टू एक्स बराबर एक तो हो जाएगा हमारे पास में सिक्सटी डिग्री, ठीक है ना, फर्स्ट क्वाड्रेंट के अंदर बच्चों ये क्या होगा, वन बाई टू होगा। इसके अलावा फोर्थ क्वाड्रेंट में होगा, सो फोर्थ क्वाड्रेंट की बात करें तो माइनस सिक्सटी डिग्री, ठीक है, माइनस सिक्सटी डिग्री पर भी कितना होगा, अगर टू एक्स की माइनस सिक्सटी होगा तो भी cos of minus theta will be theta. तो और भी बहुत सारे पॉइंट्स होंगे, बट हमारे जो इस इंटरवल के अंदर आएंगे वो दो ही पॉइंट आएंगे, है ना, इसके अलावा बाकी जो पॉइंट्स होंगे वो इसके बाहर चले जाएंगे। तो यहां से जो हमें क्रिटिकल पॉइंट्स मिल रहे हैं वो है थर्टी डिग्री और माइनस थर्टी डिग्री।
ये दो पॉइंट्स आ गए हमारे पास। अब वैल्यू मैक्सिमम और मिनिमम कहां पर हो सकती है, तो देखिए अपने पास में आ, कोई भी जब इंटरवल दिया हुआ होता है तो वो सारे पॉइंट्स आपको देखने होते हैं, जैसे 30, माइनस थर्टी, माइनस पाई पाई टू और पाई पाई टू। आप ये चारों पॉइंट्स पर वैल्यू चेक कीजिए, क्रिटिकल पॉइंट्स और एक्सट्रीम पॉइंट्स, और जहां पर भी वैल्यू आपको अधिकतम दिखाई देगी वही होगा अधिकतम मान, और जो वैल्यू आपको न्यूनतम दिखाई देगी वही होगा आपका न्यूनतम मान। आइए बात करते हैं, सबसे पहले बात कर लेते हैं f of pi by two पर वैल्यू कितनी आ रही है, ठीक है ना, एक एक करके देखते हैं ना। F of pi by two will be equal to, देखिए इसके अंदर पाई बाई टू पुट करते हैं तो देखिए sine two into pi by two, so that is sine pi, sine pi की वैल्यू जीरो होती है बच्चों, माइनस पाई बाई टू ये होता है बच्चों three point one four divide by minus two, so that is almost minus one point five seven, क्योंकि आपको अप्रोक्सीमेट वैल्यूज निकालनी पड़ेगी, ठीक है, तभी आप कैलकुलेट कर पाएंगे। आगे वाले पॉइंट्स पर बात करते हैं बच्चों, माइनस पाई बाई टू पर देखते हैं कितना आ रहा है f of minus pi by two, ये था हमारा point f of pi by two. F of minus pi by two पर again sine of minus pi, sine minus pi भी जीरो होगा, so that is zero plus pi by two हो जाएगा इस बार। सो, इस बार अगर अपन इसको कैलकुलेट करेंगे तो ये वैल्यू मिलेगी अपने को 1.57। ये एक्सट्रीम पॉइंट्स पर फंक्शन की वैल्यू है। अब बात कर लेते हैं क्रिटिकल पॉइंट्स पे कितना आ रहा है। F of thirty, f of pi by six, f of pi by six कितना आ रहा है, देखो थर्टी डिग्री का मतलब कितना होता है pi by six. So sine two pi by six that is sine, या सीधा भी कर सकते हो sine thirty into two sixty, sine sixty की वैल्यू होती है बच्चों रूट थ्री बाई टू और साथ में माइनस एक्स, लेकिन यहां पर आपको इस फॉर्मेट में लिखना पड़ेगा। सो थर्टी डिग्री को लिखेंगे बच्चों हम पाई बाई सिक्स। तो एक काम करते हैं, इसकी अप्रोक्सीमेट वैल्यू निकालते हैं। देखो रूट थ्री होता है वन पॉइंट सेवन थ्री टू, ठीक है ना, आ, देखो इसको कैलकुलेट करते हैं, one point seven three divide by two, seven three two भी ले लीजिए, माइनस पाई की वैल्यू होती है three point one four divide by six. देखिए अप्रोक्सीमेट कितनी वैल्यू आ रही है, आ रही है zero point eight minus three six से डिवाइड करोगे तो ये आएगी ऑलमोस्ट आपकी बच्चों जीरो पॉइंट फाइव। तो कितना आ जाएगा देखो, ये आ जाएगा हमारे पास में point eight minus zero point five, that is point three. Similarly बच्चों आप f of minus pi by six भी निकाल सकते हैं। F of minus pi by six पर क्या होगा, इनका साइन रिवर्स हो जाएगा ना, यहाँ पर कितना पुट करोगे माइनस सिक्सटी डिग्री और उधर प्लस पाई बाई सिक्स हो जाएगा, तो ये तो नेगेटिव और वो पॉजिटिव हो जाएगा, तो माइनस का पॉइंट एट, माइनस का पॉइंट एट एंड प्लस का zero point five, so that is minus zero point three. अब देखो आपके सामने ये चारों वैल्यूज आ चुकी है ना, चारों पॉइंट्स पर, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर जो मैक्सिमम वैल्यू आ रही है बच्चों वो कौन सी है, मैक्सिमम वैल्यू आ रही है आपके पास में बच्चों ये वाली, ठीक है ना, 1.57 क्या है बच्चों, मैक्सिमम है, ठीक है। और मिनिमम वैल्यू कौन से पॉइंट पे आ रही है, f of pi by two पर, और आ, क्योंकि इसकी वैल्यू कितनी है minus one point five seven, so that is minimum.
आपको इन दोनों का डिफरेंस चाहिए, पहले मैक्सिमम है ना, अधिकतम माइनस न्यूनतम, तो इसमें से इसको घटाना है, ठीक है। तो यहाँ पर तो पाई पाई टू और इसमें से इसको घटाना है तो pi by two minus of minus pi by two. अगर अपन इसकी बात करें तो pi by two minus minus pi by two कितना आ जाएगा, पाई, ठीक है। तो पाई आपका आंसर होगा और ऐसा ऑप्शन है बच्चों हमारा पहला ऑप्शन। तो क्वेश्चन नंबर टू का जो सही आंसर होगा बच्चों वो होगा हमारा फर्स्ट ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री के बारे में। देखिए इसमें क्या करना है अपने को, आपको एक फंक्शन दिया गया है f of x will be equal to x sine pi upon x for x greater than zero and zero for x equal to zero, then number of points in zero से one where the derivative of f dash x vanishes is. देखिए बच्चों अगर आप इसके अंदर इसका डिफरेंशिएशन करके और फिर अगर बात करेंगे कि, कि कहाँ कहाँ पे जीरो होगा तो शायद आप इसका एनालिसिस ना कर पाए, ठीक है। तो फिर क्या करें, तो क्योंकि देखो बच्चों हमने एप्लीकेशन ऑफ डेरिवेटिव पढ़ रहे हैं तो यहाँ पर देखो बहुत सारे तरीके होते हैं कि एफ डैश एक्स के अगर आपको चेक करना है कि कहाँ पे शून्य होगा तो आप एफ एक्स या एफ डबल डैश एक्स के थ्रू भी चेक कर सकते हैं। क्लियर है? तो यहाँ पर देखो क्योंकि अपने को एफ ऑफ एक्स फंक्शन दिया गया है तो अपन बात कर लेते हैं कि पहले ये फंक्शन कब जीरो होगा, ठीक है। ये जो फंक्शन हमें दिया गया था, ठीक है, ये फंक्शन कौन कौन से पॉइंट्स पर आपके क्या हो रहा है बच्चों, जीरो हो रहा है। तो उसके बारे में अगर बात करें तो देखो ये था हमारा क्वेश्चन नंबर थ्री, बिल्कुल। तो चलिए देखो एफ एक्स कहां कहां पर जीरो होगा इसके बारे में अगर बात करें तो ये हमारा जीरो हो रहा है। सबसे पहले तो x equal to zero पर तो जीरो दे ही रखा है कि एफ ऑफ जीरो की वैल्यू कितनी है बच्चों, जीरो है, ठीक है। तो जीरो से वन में बात करनी है अपने को, लेकिन जीरो से वन में भी बहुत सारे पॉइंट्स होंगे। देखो एफ ऑफ जीरो पर जैसे जीरो आ रहा है वैसे ही देखो बच्चों ये जीरो कहां कहां पर जीरो होगा, तो जब जब ये जीरो होगा ना तब तब भी ये जीरो हो जाएगा, ठीक है। और ये जीरो कहां पे होगा, तो अगर इसमें x की वैल्यू वन बाई टू पुट करूं मैं, है ना, x की वैल्यू वन बाई टू, तो ये क्या बनेगा बच्चों, एफ ऑफ टू पाई, या x की वैल्यू वन पुट करें तो ये बनेगा एफ ऑफ पाई, ठीक है। तो साइन टू पाई भी जीरो होता है, f of sorry f of यहाँ पर हमने कितना पुट किया था, वन बाई टू, ठीक है ना, एफ ऑफ वन बाई टू, यहाँ पर हमने एफ ऑफ वन पुट किया है, तो यहाँ पर बनेगा sine two pi, sine two pi zero होता है, साथ में क्या बनेगा इधर sine two pi into one by two, so that will be zero. यहाँ पर साइन पाई इंटू वन, तो ये भी क्या है बच्चों, जीरो। ऐसे आप वन बाई थ्री पुट करोगे तो भी क्या आएगा, जीरो आएगा। तो एक्चुअली क्या है कि ये जो फंक्शन है आपका x equal to zero one two three one one by two one by three, इन सब पॉइंट्स पर क्या आ रहा है बच्चों, जीरो आ रहा है। अगर एफ ऑफ एक्स अगर बच्चों आपके इन सभी पॉइंट्स पर जीरो है, zero one one by two one by three, ठीक है ना, इसका क्या मतलब है ध्यान से देखिए अगर थोड़ा सा, कि फंक्शन है वो zero one one by two one by three one by four, ऐसे वन तक बहुत सारे पॉइंट्स है ना, इनफाइनाइट पॉइंट्स है जहां पर जीरो हो रहा है, ठीक है। तो फंक्शन अगर इन सभी पॉइंट्स पर जीरो है बच्चों, ठीक है ना, आ, ये पॉइंट नहीं है, ठीक है ना, जीरो, इसके बाद वन बाई टू, उसके बाद में अच्छा ये जो पॉइंट्स होंगे वो इधर होंगे हमारे, ठीक है। थोड़ा सा अगर देखो सही से बनाए इसको, ये जीरो और ये वन, वन बाई टू इसके बीच में होगा, फिर one by three, one by four, इस तरीके इधर बहुत सारे पॉइंट्स होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर भी फंक्शन जीरो है, यहाँ पर भी जीरो, यहाँ पर भी जीरो, यहाँ पर भी जीरो, यहाँ पर भी जीरो, तो ग्राफ नीचे भी आ सकता है ऊपर की बजाय, ठीक है। तो इन सभी पॉइंट्स पर अगर एफ एक्स जीरो है तो यहाँ पर इन सभी पॉइंट्स के ऊपर बच्चों क्या होगा आपका एफ डैश एक्स भी जीरो होगा। इन सभी पॉइंट्स पर एफ डैश एक्स क्या होगा, जीरो होगा। और ये कितने पॉइंट्स होंगे, क्योंकि यहाँ पर बच्चों बीच में बहुत सारे पॉइंट्स है, इनफाइनाइट पॉइंट्स है, तो जीरो से वन में इनफाइनाइट पॉइंट्स है और ऐसे इनफाइनाइट ही बनेंगे आपके सामने। तो ये जो आप जहां पर एफ डैश एक्स जीरो होगा वहां पर भी आपके सामने इनफाइनाइट पॉइंट्स ही आएंगे। लेकिन क्या बच्चों ये हमेशा करेक्ट होता है? तो ये हमेशा करेक्ट नहीं होता है। इसके लिए क्या होना चाहिए, आपका फंक्शन कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल होना चाहिए इस इंटरवल जीरो से वन के अंदर। क्योंकि अगर ये ब्रेक हो गया बच्चों तो जरूरी नहीं कि इस टाइप के आपके इनफाइनाइट पॉइंट्स बने, बट अगर आप इसकी कंटिन्यूटी और डिफरेंशिएबिलिटी को चेक करेंगे, ठीक है, तो आप पीछे इसको डिस्कस कर चुके हो, x into sine pi pi x आपका जीरो से वन में कंटिन्यूअस भी है, डिफरेंशिएबल भी। कैसे चेक करते हैं, तो बड़ा आसान सा तरीका होता है, आ, दो फंक्शन का प्रोडक्ट हो तो आप इंडिविजुअली चेक कर लीजिए x को और साइन पाई पाई एक्स को कि ये जीरो से वन में कंटिन्यूअस और डिफरेंशिएबल है या नहीं। क्लियर होगा सभी को? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा बच्चों हमारा फोर्थ ऑप्शन। क्लियर है? चलिए इसी के साथ आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में, सॉरी क्वेश्चन नंबर फोर के बारे में। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर फोर, एक त्रिभुज के शीर्ष zero zero x cos x sine cube x zero जहां जीरो से पाई पाई टू में है एक्स, तो इस ऐसे त्रिभुज का अधिकतम क्षेत्रफल क्या हो सकता है। देखो बच्चों तीन पॉइंट्स अगर आपको दिए गए हो और उसमें से भी अगर दो पॉइंट्स आपके एक्स एक्सिस के ऊपर स्थित हो, एक जीरो कॉमा जीरो और दूसरा है बच्चों sine cube x comma zero, और तीसरा पॉइंट चाहे कहीं पर भी है, ठीक है, तो ये तो बन जाएगा बच्चों बेस हमारा और ये बन जाएगी बच्चों हाइट। तो इसका जो y coordinate होगा that is x cos x, तो ये तो हो जाएगी हाइट और ये बन गया बच्चों हमारा बेस। तो इस त्रिभुज का क्षेत्रफल कितना हो जाएगा देखो बच्चों, a will be equal to one by two into base, base means ये लेंथ, ये लेंथ कितनी आएगी देखो साइन क्यूब माइनस जीरो और that is sine cube x, और साथ में बच्चों हाइट, हाइट कितनी है बच्चों ये वाला point, so that is cos x.
ठीक है, हमें बच्चों इसकी मैक्सिमम वैल्यू निकालनी है। तो बहुत सारे बच्चे क्या वो यहाँ पर गड़बड़ी कर देते हैं कि ये तब मैक्सिमम होगा कि इसकी पावर थ्री है जब साइन एक्स मैक्सिमम होगा, और ऐसा करके कुछ ना कुछ गड़बड़ी कर देते हैं। आपको कभी भी डायरेक्ट नहीं करना है। ये पूरा टॉपिक, ये पूरा चैप्टर इसीलिए होता है ताकि आप हर चीज को एनालिसिस कर सके अच्छे से। तो यहाँ पर देखो अपन क्या करेंगे, अपन चेक करेंगे कि कौन से पॉइंट पर ये मैक्सिमम होगा। तो वो कैसे पता चलेगा, इसका डिफ्रेंशिएशन करेंगे, है ना। इसको एज ए फंक्शन लेते हुए हम चेक करेंगे कि ऐसा कौन सा पॉइंट है जहां पर ये अधिकतम आने वाला है। तो एक काम करते हैं बच्चों, इसको डिफ्रेंशिएट करते हैं एक्स के रेस्पेक्ट में d A by d x. आइए देखते हैं कितना आ रहा है। साइन क्यूब एक्स का डिफ्रेंशिएशन बच्चों three sine square x by two पहले से प्रेजेंट था। साइन एक्स का differentiation cos x into cos x that is cos square x, फिर माइनस साइन कॉस एक्स का differentiation minus sine x, so that is minus sine to the power four x divide by two. तो यहां से देखो हमारे पास में कॉमन आ जाएगा कितना बच्चों, यहां से कॉमन आ जाएगा sine square x divide by two. तो यहां क्या बचेगा देखो three cos square x minus sine square x. ठीक है, तो ये कब जीरो होगा देखो बच्चों, अगर इसको जीरो के बारे में अगर अपन चेक करें, ठीक है, इसको मिटा देते हैं, देखो इसका काम हो गया। हाँ, तो या तो साइन एक्स जीरो हो, तो साइन एक्स तो जीरो से पाई बाई टू में कहीं पे जीरो होता नहीं है, so sine x will be not equal to zero. तो अगर ये फैक्टर जीरो नहीं है तो जीरो तब हो सकता है जब ये वाला फैक्टर जीरो हो रहा हो आपका। ठीक है, इस फैक्टर को अगर जीरो करें तो क्या मिलेगा देखो three cos square x minus sine square x बराबर जीरो। सो इसको उधर ले जाते हैं, सो टेन स्क्वायर एक्स बराबर आ जाएगा बच्चों थ्री। सो यहां से अपने को मिलेगा टेन एक्स बराबर plus minus root three. Again x zero से पाई बाई टू है तो सिर्फ रूट थ्री आएगा। एक ही पॉइंट आ रहा है बच्चों, और ऐसा जब भी होता है आपसे अधिकतम न्यूनतम में से जो भी पूछा होता है आपको चेक करने की जरूरत नहीं है कि वो अधिकतम होगा या न्यूनतम। ठीक है, अधिकतम ही होगा उस पॉइंट पर। सो एक्स बराबर सिक्सटी डिग्री पर आपका ये क्या होगा बच्चों, क्षेत्रफल मैक्सिमम होगा, क्योंकि रूट थ्री तब होता है जब एक्स कैसा होता है सिक्सटी डिग्री। यहां पर अगर बच्चों अपन सिक्सटी डिग्री पुट करते हैं तो देखो एरिया कितना आ रहा है। अगर एरिया की बात करें A will be equal to one by two तो रहेगा ही, कॉस सिक्सटी की वैल्यू वन बाई टू होती है तो दोनों मिलके हो जाएंगे वन बाई फोर। साइन सिक्सटी का क्यूब, ठीक है, साइन सिक्सटी की वैल्यू होती है बच्चों रूट थ्री बाई टू, उसका क्यूब करोगे तो आएगा three root three divide by नीचे टू का क्यूब करोगे तो आ जाएगा एट। तो इस तरीके से जो सही आंसर आ रहा है बच्चों हमारा वो है three root three divide by thirty two. ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों? ऐसा है हमारा पहला option three root three divide by thirty two. ठीक है, ये होगा नहीं क्योंकि बच्चों इसके साथ में थ्री नहीं है, यहाँ पर रूट थ्री नहीं है। इसको अगर सिंप्लीफाई करें थोड़ा सा ठीक है ना, क्योंकि देखो रूट थ्री तो है ही, तो आंसर आ रहा है थ्री, तो इसको अगर टू से डिवाइड कर दे तो ऊपर तो थ्री आ जाएगा बट नीचे सिक्सटीन हो जाएगा, बट नीचे क्योंकि थर्टी टू आ रहा है तो सिर्फ और सिर्फ क्वेश्चन नंबर फोर का जो सही आंसर होगा हमारा वो है ओनली फर्स्ट ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव के बारे में। क्या कह रहा है देखिए question, equation of the line through the point one by two comma two, the tangent to this parabola and second to this curve. देखिए इस बिंदु से पास होने वाली, ठीक है ना, लाइन की इक्वेशन क्या होती है, y minus two बराबर m into x minus one by two. ये होगी इस पॉइंट से पास होने वाली सभी रेखाओं के समीकरण, ठीक है ना, one by two comma two से गुजरने वाली जितनी भी रेखाएं होगी उन सब का समीकरण है बच्चों ये। अब बात करते हैं कि अगर ये इस परवलय की क्या है बच्चों, स्पर्श रेखा है, टेंजेंट है, ठीक है, तो क्या करेंगे, देखिए बहुत सारे तरीके हैं इसको करने के। एक काम करते हैं, सबसे सिंपलेस्ट तरीका जो होता है इस टाइप के, जब भी कोई भी दो इक्वेशंस एक दूसरे की टेंजेंट होती है टू डिग्री में, तो आप एक काम कीजिए, यहाँ से y को इसमें पुट कर दीजिए, तो यहाँ से y बराबर आ जाएगा two time plus m x minus m by two. तो ये वैल्यू यहाँ पर इस इक्वेशन में पैराबोला में यहाँ पे पुट कर दीजिए y की जगह पर, तो आपको मिलेगा two plus m x minus m by two will be equal to minus x square by two plus two. Two से टू कट जाएगा, तो ये बन गई x में क्वाड्रेटिक इक्वेशन। क्या बन रही है, टू एम एक्स माइनस एम बराबर minus x square, x square plus two m x minus m बराबर जीरो। अब देखो अगर कोई भी एक कर्व है आपके पास में और किसी भी पॉइंट के ऊपर अगर टेंजेंट है, इसका मतलब उन दोनों का एक ही सॉल्यूशन होगा, दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट क्या होगा, एक ही। एक्चुअली अपन क्या कर रहे हैं, अपन इन दोनों को यहाँ पर इसकी वैल्यूज में पुट कर रहे हैं, that means अपन देख रहे हैं कि कितनी वैल्यूज होगी x की। तो x में क्वाड्रेटिक बन रही है, बट हमें पता है कि यहाँ पर x की एक ही वैल्यू पॉसिबल है, that means इसका जो डिस्क्रिमिनेंट होगा बच्चों वो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और अगर डिस्क्रिमिनेंट को जीरो करोगे तो यहाँ पर माइनस का साइन है बच्चों, यहाँ पर two, so that is four m square plus four m बराबर जीरो। ठीक है, यहां से कितना आ जाएगा, b square four m square और minus four a c that is plus four m बराबर जीरो। सो एम कॉमन ले लेते हैं, तो यहां पर बचेगा बच्चों फोर भी कॉमन आ जाएगा, एम प्लस वन। तो दो वैल्यूज आ रही है, एक तो एम बराबर जीरो और एक आ रही है बच्चों एम बराबर माइनस वन। ठीक है, जब आप यहाँ पर m की वैल्यू जीरो और माइनस वन पुट करेंगे इक्वेशन के अंदर, तो अगर जीरो पुट करते हैं तो आपको मिलेगा बच्चों y बराबर टू।
और बच्चों यहाँ पर माइनस वन अगर अपन पुट कर देते हैं तो माइनस वन पुट करने से क्या होगा, देखो y minus two बराबर minus x plus one by two, या इस नीचे वाले में पुट कर दे माइनस वन, तो यहाँ पर देखो एक टू है जिसको एलसीएम लेना पड़ेगा अपने को, सो टू एक्स और यहाँ पर क्यों माइनस है प्लस टू एक्स वाई, इस तरीके से इक्वेशन आएगी two x plus two y, और माइनस पुट किया है तो इधर वन बाई टू और plus four, so four plus one कितना हो जाएगा, फाइव आ जाएगा, है ना। एक बार चेक कर लीजिए, एम बराबर माइनस वन यहाँ पर पुट किया, सो माइनस एक्स इधर आ जाएगा एक्स प्लस वाई और two plus one by two that is five by two, so two x plus two y बराबर फाइव। ये दो लाइन्स आ रही है। अब आपको ये कहा गया है कि ये इस पैराबोला की तो टेंजेंट है, क्योंकि दोनों ऑप्शन दे रखे हैं आपको, y बराबर टू भी दे रखा है, two x plus two y बराबर फाइव भी दे रखा है। तो एक तो इसमें से टेंजेंट, एक तो इसमें से इस पैराबोला के लिए दोनों टेंजेंट है, बट आगे जो दूसरा कर्व दिया गया है उसके लिए इसमें से दोनों टेंजेंट्स नहीं हो सकती, ठीक है, क्योंकि आपको कहा गया उसकी क्या है सेकंड। तो अगला कर्व क्या है बच्चों, ये है आपका सेमी सर्कल, है ना। वैसे इस टाइप की जो इक्वेशन होती है इसमें स्क्वायरिंग करेंगे तो वाई स्क्वायर बराबर फोर माइनस एक्स स्क्वायर, तो सर्कल लगेगा आपको, बट वो सर्कल नहीं सेमी सर्कल होगा एक्चुअली इस टाइप का। अगर इसके साथ में इन दोनों लाइंस को अगर अपन देखें तो इसकी रेडियस टू है सेमी सर्कल की, और y बराबर टू जो लाइन है ना वो यहां से जाएगी इस तरीके से y बराबर टू। इसका मतलब y बराबर जो टू है ना वो इसकी क्या होगी बच्चों, इसकी टेंजेंट होगी, इसकी सेकंड नहीं होगी। तो इसका मतलब ये हो गया कि ये सेकंड नहीं हो सकती। अच्छा, हमने ये कैसे पता चला कि y बराबर टू, क्योंकि सिंपल इक्वेशन थी, हमने चेक किया पहले इसके रिस्पेक्ट में कैसी है, क्योंकि ये पॉइंट जीरो कॉमा टू था तो इस पॉइंट से पास होने वाली हॉरिजॉन्टल लाइन होगी ये, तो ये इसकी टेंजेंट है। और अगर ये इसकी टेंजेंट है बच्चों तो इसका मतलब ये हुआ, क्योंकि एक ही लाइन बची है हमारे पास में जो हमने निकाली थी उसमें से ये, और चाहो तो आप इसको चेक कर सकते हो, तो ये होगी आपकी इसकी सेकंड। और इसी तरीके से क्वेश्चन नंबर फाइव का जो सही आंसर होगा बच्चों वो होगा हमारा पहला ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स के बारे में। F of x will be equal to this then f is. ठीक है, आपको एक फंक्शन दिया गया है और इंटीग्रेशन का साइन है यहाँ पर, और आपको बताना है कि ये जो फंक्शन है, ठीक है, आ, इसके लिए कौन सा ऑप्शन सही है, ठीक है ना, एफ के लिए कौन सा ऑप्शन सही है, मींस इंक्रीजिंग और डिक्रीजिंग, इसकी मोनोटोनिसिटी के बारे में आपको बात करनी है। चलिए बात करते हैं कौन से पॉइंट पे होगा। तो इसको चेक करने के लिए अपने को क्या चाहिए होता है बच्चों, एफ डैश एक्स, ठीक है, और एफ डैश एक्स निकालना ऐसे क्वेश्चनों में बड़ा आसान होता है। आप क्या कर दीजिए, इंटीग्रेशन के साइन को हटा दीजिए, तो एफ डैश एक्स सीधा आ जाएगा minus one plus x square और साथ में है minus one divide by root over one plus x square. ये एफ डैश एक्स होगा। बस इसको चेक कर लेते हैं कि ये इंक्रीजिंग डिक्रीजिंग कहाँ पर होगा। तो एक काम करते हैं, इसमें एलसीएम लेते हैं, एलसीएम आएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर, मल्टीप्लाई, सो एलसीएम में two plus two x square minus one और यहां पर आएगा root over one plus x square, ठीक है। कितना आ जाएगा देखो, ये आ जाएगा हमारे पास two x square plus one, एक टर्म तो ये है और दूसरी टर्म है बच्चों root over x square plus one divide by x square plus one, ठीक है। अच्छा, अब अपने को चेक करना है कि ये कब पॉजिटिव होगा कब नेगेटिव होगा, है ना, मोनोटोनिसिटी के लिए। तो x equal to zero इन्होंने एक पॉइंट दिया है, ठीक है, और x equal to zero पर f डैश x क्या है बच्चों आपका जीरो आ रहा है, ठीक है ना। x equal to zero अगर इसमें पुट कर दे अपन, सीधा भी कर सकते थे zero, so two minus one minus one, so f dash x equal to zero पर जीरो आ रहा है, ठीक है। लेकिन इसके राइट और लेफ्ट दोनों में कैसा होगा, ठीक है, उसके लिए आपको चेक करना है, ठीक है। पर इस पॉइंट पर जीरो है तो जीरो, अच्छा जीरो पे ही क्यों, क्योंकि ऑप्शन में जीरो ही दे रखा है, उसके अलावा और कोई है भी नहीं। आ, सीधा भी कर सकते हो, बट अगर पहले उससे थोड़ा सा देखें कैसे करेंगे तो ये अब जीरो के राइट में कैसा होगा, लेफ्ट में कैसा होगा, तो एक काम करते हैं जीरो से राइट लेफ्ट में कुछ पॉइंट्स पुट कर लेते हैं। जीरो से राइट में से वन पुट किया तो ये आएगा बच्चों कितना, two plus one three, three minus root two. तो जीरो से राइट में कैसा रहा, three minus root two, three minus root two कैसा नंबर होगा, पॉजिटिव, तो इधर पॉजिटिव आ रहा है। इधर कैसा आ रहा है, जीरो से इधर, जीरो के इस साइड में कैसा आ रहा है, जीरो के इधर भी हमारे पास में अगर कोई एक पॉइंट पुट करें, जैसे माइनस वन पुट करें या माइनस टू पुट करें, तो माइनस वन पुट करोगे तो वही चीज आएगी, क्योंकि एक्स स्क्वायर है, वहां पर भी एक्स स्क्वायर कोई फर्क पड़ेगा नहीं, तो इधर भी पॉजिटिव, तो जीरो के इधर भी पॉजिटिव उधर भी पॉजिटिव, इसका मतलब क्या हुआ कि एफ डैश एक्स तो हमेशा पॉजिटिव है, तो x इक्वल टू जीरो पर जीरो आ रहा है, इसका मतलब ये हुआ कि x इक्वल टू जीरो इसका पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन है, नति परिवर्तन बिंदु है, बट मैक्सिमम मिनिमा नहीं है। ये फंक्शन आपका हमेशा ही इंक्रीज होता रहेगा और हमेशा इंक्रीज होगा, तो ऐसा ऑप्शन है बच्चों हमारा तीसरा ऑप्शन, माइनस इनफाइनाइट से प्लस इनफाइनाइट तक हमारा फंक्शन इंक्रीजिंग होगा। क्लियर है सभी को? अच्छा, अगर बाई चांस चलो कि जीरो के अलावा और भी बहुत सारे पॉइंट्स दिए होते ऑप्शन में, तो क्या करते, तो फिर आप इसको सीधा भी कंपेयर कर सकते हैं बच्चों। देखो वन तो दोनों के अंदर है, इधर भी है इधर भी है, ठीक है, साथ में इधर तो कितना है टू एक्स स्क्वायर और उधर कितना है root x square. Two x square भी पॉजिटिव होता है, रूट एक्स स्क्वायर भी पॉजिटिव है। टू एक्स स्क्वायर क्या है बच्चों, टू एक्स स्क्वायर इस टाइप का एक ग्राफ होता है, और रूट एक्स स्क्वायर का मतलब होता है मॉड एक्स, मॉड एक्स होता है बच्चों आपके पास में ऐसा, ठीक है। तो ये हमेशा ही ग्राफ इसके ऊपर है, इसका मतलब ये हुआ कि two x square root x square से हमेशा बड़ा होगा, ठीक है। सो ये क्वांटिटी ऑलवेज पॉजिटिव रहेगी, बट अगर आप इस तरीके से नहीं कर पाते तो आप इस तरीके से पॉइंट लेकर के भी उसको एनालिसिस कर सकते हैं। क्लियर? चलिए फिर आगे चल लेते हैं, बात करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर सेवन।
क्या है देखो, एक फंक्शन दे रखा है अगेन आपको एफ ऑफ एक्स, और आपको बताना है कि इस फंक्शन के लिए निम्न में से कौन सा कथन सत्य, कौन आ, इसके लिए आपको बताना है कि कौन सा आ, कथन सत्य नहीं है, ठीक है ना। Which of the following statement is true for the function. अच्छा, कौन सा ट्रू है ये बताना है आपको, ठीक है ना, कौन सा कथन सत्य है इस फंक्शन के लिए। अच्छा, एफ एक्स दे रखा है आपको, एफ डैश एक्स के बारे में बात चल रही है, तो एक काम करते हैं एफ डैश एक्स निकालते हैं पहले तो, एफ डैश एक्स। अच्छा, फंक्शन कंटिन्यूअस है क्या चेक करो पहले तो, आ, जीरो से छोटे के लिए ये है, जीरो से वन में ये है, वन पर ये है, तो जीरो से छोटे एक्स इक्वल टू जीरो पर लेफ्ट हैंड लिमिट की बात करें तो यहाँ पर पुट करेंगे तो जीरो आएगी, इधर भी जीरो, तो कंटिन्यूअस तो है। वन पे बात करें तो इधर वैल्यू कितनी आएगी पुट करेंगे तो वन, इधर भी वैल्यू वन, तो कंटिन्यूअस है। तो एफ डैश एक्स निकालने के लिए आप क्या कर सकते हो, डायरेक्ट डिफरेंशिएशन कर सकते हो। बट अगर कंटिन्यूअस नहीं होता तो आप इस तरीके से नहीं करते, फिर हम क्या करते, एल एच डी और आर एच डी से कंटिन्यूटी चेक कर, सॉरी हाँ एल एच डी और आर एच डी से चेक करते कि ये डिफरेंशिएबल होगा या नहीं होगा। बट अगर कंटिन्यूअस होता है तो फिर आप डिफरेंशिएशन डायरेक्ट यूज कर सकते हैं। कितना आएगा, one upon two root x पहले फंक्शन का डिफरेंशिएशन, थ्री एक्स स्क्वायर दूसरे फंक्शन का डिफरेंशिएशन, और three x square minus four divide by three, ये कट जाएगा, एक्स स्क्वायर माइनस फोर। आइए अलग अलग इंटरवल्स के लिए है, तो देखो ऐसा है हमारे पास में, आ, वन से आगे के लिए अलग फंक्शन है, ठीक है ना, रूट एक्स वाला है वैसे देखा जाए तो। जीरो से वन में एक्स क्यूब वाला फंक्शन है और उसके पहले क्यूबिक इक्वेशन है जिसका derivative x square minus four आ रहा है, that means x minus two और एक्स प्लस टू इसके क्या है बच्चों, critical points. So minus two तो इधर आएगा और टू कहीं उधर जाएगा, ठीक है। माइनस टू और टू पर क्रिटिकल पॉइंट्स जब भी आते हैं आपके सामने, माइनस टू और टू पर, तो इधर फंक्शन मैक्सिमम, ये पॉइंट ऑफ मैक्सिमा होगा, ये पॉइंट ऑफ मिनिमा होगा, बट हमें इसमें जीरो तक ही जाना है, तो एक्स इक्वल टू जीरो पर ये जीरो है और ये पॉइंट ऑफ मैक्सिमा आएगा, मतलब ऐसा कुछ घूमेगा यहाँ पर, ठीक है। तो अब देखो इसके ग्राफ की अगर हम बात करें, माइनस टू पर मैक्सिमा आएगा, ठीक है, इधर से चलेगा अपना ग्राफ इस तरीके से, फिर जीरो तक आएगा यहाँ तक, फिर जीरो पर फंक्शन चेंज हो जाएगा ना, कौन सा फंक्शन, एक्स क्यूब वाला फंक्शन आएगा इस तरीके से, और फिर आपके पास में आ जाएगा रूट एक्स वाला फंक्शन इस तरीके से। तो ऐसा कुछ ग्राफ अपना बनने वाला है, ठीक है। ये तो दोनों सिंपल ग्राफ थे, आप डायरेक्ट बना सकते थे। इसके लिए आपको चेक करना है, तो इसके लिए आपके क्रिटिकल पॉइंट्स आ गए माइनस टू और two, x equal to minus two maxima होगा, x equal to two minima होगा, क्योंकि ऐसी क्यूबिक का ग्राफ ऐसा होता है।
ठीक है, ये मैक्सिमा होगा, जीरो पर तक अपने को जाना था तो जीरो पे वैल्यू चेक कर ली, पहले जीरो आ रही थी मतलब जीरो इसका रूट होगा। अब टू पर इसके अंदर मैक्सिमा है तो टू वाला पॉइंट यहाँ पर, माइनस टू वाला पॉइंट यहाँ पर होगा और टू वाला पॉइंट आगे होगा, बट वो तो इसकी डोमेन में नहीं है, एक इस वाले पार्ट के लिए कि जीरो से छोटे पार्ट्स के लिए है सिर्फ, ठीक है। तो ऐसा ग्राफ बन जाएगा। अब चेक करते हैं देखो कौन सा ऑप्शन हमारा सही होगा। It is monotonic increasing for all real number, सभी रियल नंबर्स के लिए एकदिष्ट वर्धमान है, नहीं बच्चों, ठीक है ना। देखो पहले बढ़ रहा है, फिर घट रहा है, फिर वापस बढ़ रहा है, फिर बढ़ रहा है, लेकिन माइनस टू से जीरो में डिक्रीजिंग है तो एकदिष्ट वर्धमान नहीं होगा। अगला क्या है, f dash x fails to exist for three distinct real values of x। x के तीन भिन्न मानों के लिए एफ डैश एक्स विद्यमान नहीं है बच्चों, तीन नहीं होंगे, दो ही होंगे, है ना। देखो यहां से लेकर के यहां तक कोई दिक्कत नहीं, सब जगह पर एफ डैश एक्स एग्जिस्ट करेगा। एक तो ये पॉइंट होगा आपका पहला पॉइंट जहां पर एग्जिस्ट नहीं होगा, और एक ये दूसरा पॉइंट ये होगा, ठीक है। एक्स इक्वल टू वन पर आप यहाँ पर चेक भी कर सकते हो, वन बाई टू और three f dash x different आ रहा है, जीरो पर भी डिफरेंट आएगा, बट बाकी सभी पॉइंट्स पर एफ डैश एक्स विद्यमान होगा। तो तीन नहीं होंगे बच्चों, दो होंगे। तो दूसरा ऑप्शन बच्चों आपका गलत हो गया है, ठीक है। तीसरा ऑप्शन क्या कह रहा है बच्चों, f dash x changes its sign twice as x varies minus infinite से इनफाइनाइट। देखो बच्चों ऐसे जो पॉइंट्स आ रहे हैं ना, माइनस थ्री जीरो वन, ठीक है, वन के आगे एफ डैश एक्स कैसा होगा बच्चों, एफ डैश एक्स के साइन के बारे में बात चल रही है, हाँ, तो इंक्रीजिंग है, यहाँ पर भी फंक्शन आपका इंक्रीजिंग है, इधर डिक्रीजिंग था, तो इंक्रीजिंग है इसका मतलब इधर एफ डैश एक्स पॉजिटिव होगा, यहाँ पर भी एफ डैश एक्स पॉजिटिव होगा, यहाँ पर नेगेटिव होगा एफ डैश एक्स, ठीक है, क्योंकि डिक्रीज हो रहा है, और इधर फिर पॉजिटिव होगा। तो ये कह रहा है कि f dash x changes changes its sign twice as x belong to this. बिल्कुल बच्चों दो बार चेंज हो रहा है, एक बार तो प्लस से माइनस में यहाँ कन्वर्ट हो रहा है, एक बार माइनस से प्लस यहाँ कन्वर्ट हो रहा है। तो एफ डैश एक्स का चिन्ह दो बार परिवर्तित होता है माइनस इनफाइनाइट से इनफाइनाइट में। ये बिल्कुल सही आंसर है आपका। चौथे ऑप्शन के बारे में फिर बात करें तो बच्चों क्या बोला गया कि फलन x1 तथा x2 पर चरम मान रखता है जब x1 x2 दोनों पॉजिटिव हो। तो ये गलत हो गया बच्चों, क्योंकि एक तो चरम मान कहां कहां पर, एक तो इस पॉइंट पर क्रिटिकल पॉइंट्स और एक ये वाला पॉइंट्स, ठीक है ना, ये दो पॉइंट्स है, तो एक नेगेटिव है और एक जीरो है, पॉजिटिव तो एक भी नहीं है बच्चों, इसलिए दोनों के दोनों आपके पास में क्या हो जाएंगे, इसको सेटिस्फाई नहीं करेंगे। तो इस तरीके से आपको हर ऑप्शन को देखते हुए आगे बढ़ना है और इस क्वेश्चन के अंदर जो सिर्फ और सिर्फ हमारा सही आंसर होगा वो थर्ड ऑप्शन होगा। चले आगे बच्चों, सो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर एट की ओर। देखो इसमें आपसे पूछा गया है कि the curve this has a vertical tangent. बच्चों इस कर्व के किस बिंदु पर, ये जो पॉइंट दिए गए हैं, देखो इस ऐसे क्वेश्चन में जो डबल वेरिएबल वाले होते हैं उसमें आपको ऐसा नहीं है कि हमें तो बस इक्वेशन को सॉल्व ही करना है कि जैसे अलजेब्रा में अपन सॉल्व करते हैं, ठीक है, और अपने को आंसर निकालना है, ऐसा नहीं करना है आपको। आपको ये तीन पॉइंट दे रखे हैं, एक ऑप्शन दे रखा है नो पॉइंट, इसका मतलब आप चेक कर लीजिए इन तीनों में से कौन कौन से पॉइंट है जहां पर वर्टिकल टेंजेंट आएगी, और अगर इन तीनों में से नहीं आता है तो इसका मतलब फिर कोई पॉइंट नहीं आएगा, फिर नो पॉइंट पर हम करेंगे, क्योंकि अकॉर्डिंग टू the question आपको आपके, अपने क्वेश्चन को सॉल्व करना होता है। चलिए बात कर लेते हैं, इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे तो आएगा बच्चों dy by D x, y का डिफ्रेंशिएशन। अच्छा, डिफ्रेंशिएट क्यों कर रहे हैं, वर्टिकल टेंजेंट के लिए हमें टेंजेंट की स्लोप चाहिए होगी, तो उसको चेक करने के लिए। E to the power x का डिफ्रेंशिएशन वही होता है, x into Y का डिफ्रेंशिएशन में प्रोडक्ट रूल लगेगा, x का one into y plus x into y का dy by d x plus one will be equal to zero. X का डिफ्रेंशिएशन वन, तो यहां से देखो बच्चों dy by D x कितना आ रहा है, dy by d x will be equal to, सभी डेटा को उधर ले लेते हैं, so y into e to the power x y, एक तो ये टर्म साथ में minus one divide by d y by d x का coefficient one minus x into e to the power x y. अब देखो बच्चों वर्टिकल टेंजेंट कब होगी, जब ये टर्म क्या हो जाए बच्चों आपकी जीरो हो जाए, ठीक है ना। अगर ये जीरो हो जाएगी तो वर्टिकल टेंजेंट आ जाएगी। So one minus x into e to the power x y will be equal to कितना हो जाए जीरो, और ऊपर वाला नंबर नॉन जीरो होना चाहिए ना, अनडिफाइंड आना चाहिए, zero by zero indeterminate form भी नहीं बननी चाहिए। चलिए पहले चेक कर लेते हैं कि ये जीरो कहां पर है, फिर चेक कर लेंगे कि वहां पर ऊपर वाला नॉन जीरो है या नहीं। तो वन कॉमा वन पे बात करें तो वन कॉमा वन पर आएगा बच्चों one minus e, so that will be not equal to zero. One minus e zero नहीं होता है। Zero comma one, zero comma one put करेंगे तो वन माइनस जीरो, एक्स जीरो है तो ये जीरो हो जाएगा, so again that will be not equal to zero. इस पॉइंट पर भी जीरो नहीं है। तीसरे पॉइंट पे बात करें वन कॉमा जीरो पर, so one minus one into e की power zero, so that is one minus one, तो ये जीरो आ रहा है, तो यहां पर जीरो आ सकता है, ठीक है। लेकिन आ, अब अपन ये बात करें, ये तो जीरो आ रहा है बट ये नॉन जीरो भी होना चाहिए, इसका न्यूमरेटर नॉन जीरो होना चाहिए। तो यहां अगर पुट करेंगे कौन सा थर्ड ऑप्शन, तो यहां से वन कॉमा जीरो पुट करेंगे, y zero तो ये जीरो माइनस वन, सो बिल्कुल ये नॉट इक्वल टू जीरो है। तो ये नॉन जीरो और ये जीरो है, that means hundred percent इस पॉइंट पर आपकी स्पर्श रेखा कैसी होगी बच्चों, ऊर्ध्वाधर होगी, वर्टिकल होगी, ठीक है। तो ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, तीसरा ऑप्शन, और यही है हमारा सही आंसर।
क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन के बारे में। क्या है क्वेश्चन नंबर नाइन? फलन एफ एक्स जो दिया हुआ है आपको, एक फलन दिया गया है यहाँ पे अच्छा सा, ठीक है। इसके लिए निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? डज नॉट होल्ड गुड, कौन सा इसको होल्ड नहीं कर रहा है, अच्छी तरीके से होल्ड नहीं कर रहा है, मतलब कौन सा कथन इसको सेटिस्फाई नहीं कर रहा है। तो चलिए again increasing monotonicity inflection point, क्योंकि ये टॉपिक पढ़ रहे हैं तो हमेशा आपको इसमें एफ डैश एक्स की ही जरूरत पड़ती है। तो कीजिए बच्चों इसका differentiation, f dash x will be equal to कितना आएगा, three into two six x square plus eighteen x plus twelve plus zero. इसको कॉमन ले लीजिए बच्चों, six x square plus three x plus two, ये आ जाएगा हमारे सामने। इसमें से six x plus one into x plus two, ये आ गया हमारे पास। तो क्या ये मोनोटोनिक है, नॉन मोनोटोनिक है? नॉन मोनोटोनिक मीन्स एग्जिस्ट नहीं है, एफ एक्स एग्जिस्ट नहीं है, ठीक है। अच्छा गलत ऑप्शन सेलेक्ट करना है लेकिन इसमें से, ठीक है, तो देख लेते हैं, प्लस माइनस प्लस, तो बिल्कुल बच्चों ये मोनोटोनिक नहीं होगा। क्यों? क्योंकि पहले इंक्रीजिंग फिर डिक्रीजिंग फिर इंक्रीजिंग। मोनोटोनिक कौन सा फंक्शन होता है? वो फंक्शन जो या तो हमेशा वर्धमान हो या हमेशा कैसा हो आपके पास में ह्रासमान हो, वही मोनोटोनिक होता है। बट ये इंक्रीजिंग भी होगा डिक्रीजिंग भी होगा, इसलिए पहला ऑप्शन बच्चों क्या हो गया, गलत हो गया। ये तो सही ऑप्शन है आपका, आपसे गलत ऑप्शन पूछा है तो गलत ऑप्शन कौन सा है वो देखते हैं। दूसरा कह रहा है कि इंक्रीजिंग माइनस इनफाइनाइट से माइनस दो यूनियन माइनस वन से इनफाइनाइट। देखो बच्चों माइनस इनफाइनाइट से माइनस दो यूनियन माइनस वन से इनफाइनाइट, इसमें बिल्कुल आपका फंक्शन इंक्रीजिंग होगा क्योंकि एफ डैश एक्स का साइन पॉजिटिव है। एंड डिक्रीजिंग माइनस टू से माइनस वन, माइनस टू से माइनस वन में डिक्रीज हो रहा है, ये बात भी बिल्कुल सही है। तो दूसरा ऑप्शन भी सही है, इसलिए ये ऑप्शन भी गलत नहीं है, इसलिए अपना ये ऑप्शन क्या हो जाएगा बच्चों, गलत हो जाएगा। क्यों अपने को गलत ऑप्शन देखना है बच्चों, ठीक है, ये ऑप्शन सही ऑप्शन है, है ना। एफ आर से आर में बाइजेक्टिव है बच्चों, बाइजेक्टिव नहीं होगा, आप सबको पता होगा नॉन मोनोटोनिक फंक्शंस कैसे होते हैं बच्चों, बाइजेक्टिव नहीं होते हैं। तो ये गलत ऑप्शन है, ये बिल्कुल सही बात है। अगर पहला सही होगा तो तीसरा तो हंड्रेड परसेंट गलत होगा। बाइजेक्टिव का मतलब होता है बच्चों वन वन और ऑन टू होना चाहिए आर से आर में, ठीक है। क्यूबिक इक्वेशन है तो ऑन टू तो होगी लेकिन वन वन नहीं होगी। क्यों? क्योंकि इंक्रीजिंग के बाद डिक्रीज हो रही है। वन वन तो वही हो पाती है जो या तो हमेशा इंक्रीज हो या हमेशा डिक्रीज हो, मीन्स मोनोटोनिक क्यूबिक होती तो वो आपके पास में बाइजेक्टिव होती। अगेन वैसे तो तीसरा ऑप्शन सही हो गया है, बट चौथे को चेक करना है अगर इन्फ्लेक्शन पॉइंट कहां पे होगा तो इसको फिर से एक बार डिफरेंशिएट करेंगे तो हमें मिलेगा बारह एक्स प्लस अट्ठारह। ये जहां पर जीरो होगा वही होगा इन्फ्लेक्शन पॉइंट, सो वो पॉइंट आ रहा है हमारा माइनस थ्री बाई टू, तो माइनस थ्री बाई टू नति परिवर्तन बिंदु है, ये बिल्कुल सही ऑप्शन है, मतलब ये गलत ऑप्शन नहीं होगा। क्लियर? तो सिर्फ एंड सिर्फ थर्ड ऑप्शन बच्चों कैसा है हमारा यहाँ पर, रॉन्ग आंसर होगा। सभी को क्लियर?
चलिए बात कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। क्या करना है देखो इस क्वेश्चन के अंदर। Right angle triangle is drawn in a semi circle of radius one by two. देखो बच्चों एक ऐसा सेमी सर्कल है, a right angle triangle is drawn in a semi circle of radius one by two. अच्छा, रेडियस वन बाई टू है तो इसका डायमीटर बच्चों कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा ना। A right angle triangle is drawn in a semi circle, अच्छा, with one of its side except hypotenuse along the diameter. अच्छा, ये देखो जो ट्राइंगल आपको बनाना है बच्चों, इसका जो एक साइड है ना वो इसके ऊपर होगा, ठीक है, और वो हाइपोटेनियस नहीं होगा। इसका मतलब वो ट्राइंगल कुछ इस तरीके से बनेगा, ठीक है। एक राइट एंगल ट्रायंगल बनाना है, उसकी एक साइड इसके अलोंग होनी चाहिए और वो हाइपोटेनियस नहीं होनी चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो वर्टेक्स होगा इसके ऊपर कोई एक, ठीक है, वो आपका 90 डिग्री का होगा, तो ऐसा कुछ ट्रायंगल बनेगा, ठीक है। अच्छा, अगर इसको आप हाइपोटेनियस ले लेते पूरा, ठीक है, तो भी राइट एंगल ट्रायंगल तो बन जाता, लेकिन फिर क्योंकि ये हाइपोटेनियस हो जाता है इसलिए क्वेश्चन में साफ साफ आपको बोल दिया है कि इसके अलोंग एक साइड है और वो आपकी हाइपोटेनियस नहीं है, एक्सेप्ट हाइपोटेनियस, कर्ण को छोड़ करके, है ना, कर्ण को छोड़ना है आपको। इसका मतलब यहां पर जो साइड लेनी है या तो परपेंडिकुलर वाली लेनी है या बेस वाली लेनी है। अच्छा, अब बहुत सारे बच्चे ये कहेंगे यही क्यों हुआ सर, इधर वाला क्यों नहीं हुआ? तो देखो बच्चों ये भी हो सकता है, बिल्कुल सही कह रहे हो आप। तो फिर हम कौन सा लें? तो देखिए अब क्योंकि हमें पता नहीं कि सेंटर के में इधर होगा उधर होगा, कुछ नहीं पता, ठीक है। इसका मतलब ये होगा कि अपन इसको जनरलाइज सॉल्व करेंगे, जो आंसर आएगा वही हमारा होगा सही आंसर। तो ये मान लेते हैं बच्चों x, क्योंकि इसका रेडियस वन बाई टू है तो डायमीटर वन हो जाएगा, तो ये लेंथ हो जाएगी वन माइनस एक्स, ठीक है बच्चों, x into one minus x. और आपको इसका मैक्सिमम एरिया पॉसिबल बताना है, तो अब एक काम करते हैं बच्चों, आ, इसकी हाइट निकालते हैं एरिया निकालने के लिए, ठीक है, आ, क्योंकि कैसा भी ट्राइंगल बन सकता है यहाँ पर, ठीक है। अच्छा, वैसे तो आ, आपको ऐसा ट्राइंगल लेना है जिसका एरिया मैक्सिमम आ जाए, ठीक है ना, मैक्सिमम एरिया कब आएगा, ठीक है, तो उसके बारे में देखते हैं। तो एक काम करते हैं बच्चों, आ, सबसे पहले अपन इसको थीटा ले लेते हैं ना, थीटा मान लेते हैं 90, 90 माइनस थीटा। अच्छा, ये पूरा एंगल भी 90 होता है ना, डायमीटर से सर्कमफ्रेंस पे 90, तो ये भी थीटा होता है, ठीक है। इसको y मान लिया अपन ने, ठीक है। देखो एक तो क्या है अपने पास में y upon x बराबर टेन थीटा, इधर वाले ट्राइंगल के अंदर y by x बराबर टेन थीटा, इधर वाले में देखो one minus x upon y बराबर कितना है, one minus x divide by y बराबर कितना होगा बच्चों, ये परपेंडिकुलर और वो आपके पास में, तो ये फिर से आपके पास में कितना हो जाएगा, टेन थीटा। तो ये भी टेन थीटा वो भी टेन थीटा, तो दोनों बराबर होंगे, तो दोनों को बराबर कर दो, इधर भी y by x put कर दो। सो वाई स्क्वायर बराबर x into one minus x, so y बराबर कितना आ जाएगा बच्चों, और root x into one minus x. ठीक है, ये आ गया हमारे पास में क्या, ये आ गया हमारे पास y की value in term of x। अब अगर इस ट्रायंगल के एरिया के बारे में बात करें तो बात आती है कि कौन सा ट्रायंगल ले, तो बच्चों कोई सा भी ले लीजिए ना आप, चाहे इधर वाला ले चाहे इधर वाला, सेम आंसर आएगा। ठीक है, आ, क्योंकि एक, अब हमें तो पता नहीं ना x, अगर आप इसको x मानते तो इधर वाला वन माइनस एक्स हो जाता, तो ऐसे क्वेश्चन में सेम ही आंसर आता है। आप कोई भी एक ट्रायंगल लीजिए, मैं सिंपलेस्ट फॉर्मेट ले रहा हूं x वाला, तो उसके करस्पॉन्डिंग a बराबर होगा हमारे पास में x into, ये तो बेस, अच्छा पूरा नहीं लेना है बच्चों, क्योंकि पूरा अगर ले लोगे तो फिर तो ये ट्रायंगल बन जाएगा और ये ट्रायंगल आपका नहीं है ना, ऐसा ट्रायंगल लेना है जिसका बेस आपके पास में यहाँ पर हो। So x into y by two, y की वैल्यू है बच्चों root x into one minus x और बाई टू। ये मैक्सिमम होना चाहिए, टू को मल्टीप्लाई कर दो, स्क्वायरिंग कर दो, so four a square will be equal to x square into x x cube into one minus x. Four a square को एक नया नाम दे दीजिए, that is P बराबर एक्स क्यूब माइनस एक्स की पावर फोर। तो ये मैक्सिमम कब होगा, जब dp by D x क्या होगा बच्चों, जीरो। तो इसका डिफरेंशिएशन कर दो, dp by D x बराबर three x square minus four x cube, x square common आएगा और थ्री एक्स माइनस फोर, तो दो वैल्यूज आ रही है, x बराबर zero and four by three. तो अगेन देखो आपके जीरो तो हो ही नहीं सकती, क्योंकि जीरो हो गई तो फिर क्या हो जाएगा, एक्स जीरो हो गया तो फिर ये ट्रायंगल बन जाएगा। आपको बोला था इस क्वेश्चन, इस ट्रायंगल को छोड़ करके। अगर अगर अब आप उल्टा करते तो क्या होता देखो बच्चों, अगर x ना लेकर के बेस को अगर वन माइनस एक्स लेते तो यहाँ वन माइनस एक्स आता, तो इसमें तो क्या आता, इसमें तो x आता और इसमें वन माइनस एक्स का होल क्यूब आता, फिर डिफ्रेंशिएशन करते फाइनली आपको x बराबर फोर बाई थ्री ही वहां पर मिलता। ठीक है, अच्छा फोर बाई थ्री नहीं थ्री बाई फोर है ना, क्योंकि x तो जीरो से वन के बीच में ही हो सकता है। कॉमन लोगे three x, x square common लोगे तो three x minus four, so x बराबर थ्री बाई फोर, तो जीरो तो हो नहीं सकता, सो थ्री बाई फोर होगा, थ्री बाई फोर पुट कर दीजिए, ऐसे ट्राइंगल का मैक्सिमम एरिया यहाँ से आ जाएगा आपके पास। A will be equal to three by four, so that is three by eight into root over three by four into one by x will be one by two. तो कितना आ गया बच्चों, चेक कर लो इसको, अंदर है आपके पास में थ्री बाई फोर और अंदर वन बाई फोर आएगा ना, so three root three divide by eight into four thirty two. ठीक है, ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, three root three by thirty two, ऐसा ऑप्शन है बच्चों आपका सेकेंड ऑप्शन। सो टेंथ क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा आपका दूसरा ऑप्शन। क्लियर है सभी को?
क्वेश्चन नंबर 11, देखिए क्या करना है इस क्वेश्चन के अंदर। The line which is parallel to the x axis and cross the curve this at an angle pi pi four. देखिए uh, ये कोई एक कर्व है वाई स्क्वायर बराबर एक्स का पार्ट है, that is Y बराबर root x. The line which is parallel to the x axis, एक लाइन जब एक्स एक्सिस के पैरेलल खींची जाए, ठीक है, and the cross the curve this at an angle pi pi four, इसका मतलब ये हुआ कि पॉइंट पर एंगल कर्व को क्रॉस कर रहा है, मीन्स उसके ऊपर जो टेंजेंट होगी उसके और इसके बीच का एंगल पाई पाई फोर होगा, ठीक है। सो यहाँ से d y by d x tangent की स्लोप के लिए निकाला हमने, सो वो कितना आएगा one upon two root x, ठीक है। और इसके और इसके बीच का एंगल पाई पाई फोर है, तो ये क्योंकि एक्स एक्सिस के पैरेलल है तो इसका एम तो जीरो होगा, और इसका एम कितना है, एम होगा आपके पास में, तो m minus zero divide by one plus m one minus m two divide by one plus m one m two बराबर angle between them that is pi pi four. So ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास में टेन पाई पाई फोर, और टेन पाई पाई फोर होता है वन। सो यहाँ से एम की वैल्यू कितनी आ गई वन, यहाँ पे वन पुट कर दीजिए। सो यहाँ से रूट एक्स बराबर कितना आ गया वन बाई टू, root x one by two आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर y कितना आ जाएगा हमारे पास, क्यों y बराबर रूट एक्स है, सो y बराबर हो जाएगा वन बाई टू। तो इस पॉइंट पर जो y coordinate है वो कितना आ गया हमारे पास वन बाई टू। तो आपको यही बात बताना है कि the line which is parallel to the x axis, इसका x तो जो भी होगा, ठीक है, वैसे x भी निकाल सकते हो, बट उसका y coordinate one by two है, तो इसकी जो इक्वेशन होगी वो होगी y बराबर कांस्टेंट, that is y बराबर वन बाई टू। ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, फोर्थ ऑप्शन, जो कि आपका इसका सही आंसर है क्वेश्चन नंबर इलेवन के अंदर। क्लियर? चलिए इसी के साथ बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व। क्या है question number twelve? The curve this and this cut orthogonally at the point then k square. देखो अगर कोई भी दो कर्व एक दूसरे को ऑर्थोगोनली कट करते हैं तो उस केस में अपन क्या करते हैं बच्चों, उस केस में अपन बात करेंगे कि उस पॉइंट के ऊपर दोनों का जो प्रोडक्ट होगा स्लोप का वो क्या होगा, माइनस वन। और अगेन देखिए ऑर्थोगोनली के लिए अगर स्लोप निकालें तो इसको डिफ्रेंशिएशन किया, सो वन बराबर two y into d y by d x, x के रिस्पेक्ट में, सो यहां से कितना आ जाएगा एम वन बराबर वन अपॉन टू वाई। ऐसे दूसरे वाले को डिफ्रेंशिएशन कीजिए x के रिस्पेक्ट में, x का करेंगे तो y, y का करेंगे तो x into d y by d x बराबर जीरो। तो यहां से कितना आएगा d y by d x बराबर वो आ जाएगा हमारा minus y by x, that is m two. M one M two बराबर माइनस वन, इसका मतलब कितना हुआ बच्चों, एम वन एम टू बराबर माइनस वन। यह है वन अपॉन टू वाई, यह है माइनस वाई बाई एक्स बराबर माइनस वन, वाई से वाई कट जाएगा, एक्स बराबर आ गया वन बाई टू। एक्स की वैल्यू आ गई वन बाई टू, तो वहां से वाई आ जाएगा, वाई कितना आ जाएगा, एक्स को वन बाई टू पुट करेंगे तो वाई स्क्वायर बराबर वन बाई टू, सो वाई बराबर वन बाई रूट टू। सो आपसे के स्क्वायर पूछा है तो देखो के क्यूब बराबर कितना है, एक्स इंटू वाई, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो one by two root two, ठीक है। तो आपको के स्क्वायर पूछा ना, ये के क्यूब आ रहा है, तो पहले एक काम करते हैं के की पावर सिक्स निकाल लो यहाँ से, तो दोनों साइड स्क्वायरिंग कर दिया, के क्यूब के की पावर सिक्स बराबर वन अपॉन टू का स्क्वायर फोर और इसका रूट हट जाएगा, so that is eight. So k की पावर सिक्स बराबर आ गया हमारे सामने एट, तो हमसे के स्क्वायर पूछा है। अब इसका दोनों साइड क्यूब रूट ले लीजिए, सो के स्क्वायर बराबर आ जाएगा वन बाई टू, ठीक है। ऐसा ऑप्शन दिया है हमें, बिल्कुल है बच्चों पहला ऑप्शन जो कि हमारे इस क्वेश्चन का होगा सही आंसर। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टीन। क्या है question number thirteen? Then the point of inflection कौन सा होगा? देखो y बराबर ये है तो इसको डिफ्रेंशिएट किया सबसे पहले, तो देखिए हमेशा डिफ्रेंशिएशन ही करते हैं अपन इस चैप्टर के अंदर, उसकी जरूरत पड़ती ही है। Plus three x square minus thirty six x plus twenty four. अब देखो ये तो आया dy by D x. अच्छा आपको इसमें पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन और कॉन्केविटी के बारे में बात हो रही है, ऑप्शन से पता चल रहा है। Then मतलब कौन सा ऑप्शन सही होगा, तो d two y by d x square निकालेंगे क्योंकि कॉन्केविटी का पता उससे चलता है। तो ये आएगा twelve x square plus six x और आएगा माइनस थर्टी सिक्स, ऐसा आ जाएगा। Six common two x square plus x minus six कितना आएगा, इसके फैक्टर कर लेते हैं। देखो तो इसके फैक्टर्स आएंगे हमारे पास में six time two x minus three एक तो, और एक आएगा x प्लस टू, कितना आएगा देखो two x square plus four minus three plus one minus six, बिल्कुल x की दो वैल्यूज आ रही है बच्चों, माइनस टू और थ्री बाई टू, ठीक है। अच्छा ये दोनों के दोनों आपके पास में क्या होंगे बच्चों, पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन होंगे। देखो आपको टू माइनस टू और three by two, minus two इन दोनों में दिया हुआ है, थ्री बाई टू इसमें दिया हुआ है, इसका मतलब इन तीनों में से कोई एक ऑप्शन तो जरूर सही होगा क्योंकि ये पॉइंट ऑफ इन्फ्लेक्शन है। Y is convex downward on three by two से infinity, convex downward, concave downward, तो कॉन्केव डाउनवर्ड कहां पे होगा, जहां पर इसका साइन नेगेटिव होगा। तो चेक कर ले एक बार, minus two three by two plus minus plus, सो थ्री बाई टू से इनफाइनाइट में तो बच्चों कॉनकेव अपवर्ड होगा, जहां पॉजिटिव होता है वहां कॉनकेव अपवर्ड, तो ये तो गलत है, ये गलत है, मतलब इसी में से कोई ना कोई आपका एक ऑप्शन अवतलीय नीचे की ओर नहीं होगा, थ्री बाई टू से इनफाइनाइट में ऊपर की ओर होगा। अब बात करें कि थ्री बाई टू पर होगा या माइनस टू पे, तो अपन एक काम करते हैं माइनस टू पर वैल्यू निकाल लेते हैं, फिर अपने को पता चल जाएगा कि थ्री बाई टू पर होगा या नहीं होगा। सो एफ ऑफ माइनस टू कितना आ रहा है, तो इसके ऑप्शन भी दो दिए हुए हैं, तो माइनस टू पर आएगा बच्चों sixteen plus minus eight, minus two put करेंगे तो four, minus eighteen into four, so minus eighteen into four लिख देते हैं एक बार, plus twenty two, four into two that is minus forty eight, और साथ में आएगा माइनस बारह। ओहो, ये तो बहुत ज्यादा आ रहा है नेगेटिव में। देखो यहाँ पर तो माइनस ट्वेंटी फोर और थ्री बाई टू दे रखा है, ये माइनस फोर्टी एट, अगर इसको और इसको अगर अपन घटा दें इसमें से इसको, तो सब के सब टर्म नेगेटिव में है और ये बहुत बड़ा नंबर है, तो ये तो दोनों गलत होंगे, है ना, ये दोनों गलत, ये गलत, तो ये हो जाएगा बच्चों सही। बाकी आप चेक कर सकते हो, थ्री बाई टू जब इसमें पुट करेंगे तो आपको ये मिल जाएगा y की value minus eight into one by sixteen, यही होगा इसका नति परिवर्तन बिंदु। क्लियर है सभी को? तो सही आंसर कौन सा हो गया बच्चों इसके अंदर, थर्टीन के अंदर हमारा तीसरा ऑप्शन जो होगा वो हो जाएगा सही आंसर। ओके, चलिए फिर चलते हैं आगे की ओर, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। क्या है देखो, y बराबर x की power four plus x square plus this is concave upward along the entire line, हमेशा है, that means f double dash x always positive होना चाहिए। उसके लिए बात करते हैं इसका डिफरेंशिएशन की, इसका डिफरेंशिएशन करेंगे तो आएगा बच्चों d y by d x बराबर कितना, four x cube plus three a x square plus two cut जाएगा थ्री एक्स। फिर बात करते हैं d two y by d x square, क्योंकि कॉनकेविटी के बारे में बात चल रही है, so d two y by d x square ये हमेशा पॉजिटिव होना चाहिए। So twelve x square plus six a x plus three will be always greater than और इक्वल टू जीरो। अगर ये पॉजिटिव होगा तो एंटायर लाइन पर आपका कर्व कैसा हो जाएगा, कॉनकेव अपवर्ड। जब f double dash x positive होता है तो आपका कर्व कैसा होता है, कॉनकेव अपवर्ड। चलिए बात करते हैं, यह हमेशा पॉजिटिव कब होगा, जब इसका डिस्क्रिमिनेंट लेस देन होगा। किसी भी क्वाड्रेटिक का अगर एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट पॉजिटिव हो, ठीक है, तो वो हमेशा पॉजिटिव और या इक्वल कब होता है, जब उसका ग्राफ ऐसा बनता है। तो इसका डिस्क्रिमिनेंट या तो जीरो हो जाए या ऐसा भी ग्राफ बन जाए तो डी या उसका नेगेटिव हो जाए। कितना आएगा, thirty six a square minus four into twelve into three will be less than और इक्वल टू जीरो। ठीक है, ट्वेल्व इंटू थ्री थर्टी सिक्स आएगा, जो कॉमन आ जाएगा, कॉमन आके काट दीजिए उसको। So a square will be less than equal to four, so mod a will be less than और इक्वल टू टू। ठीक है, तो ऐसा आएगा हमारे पास में फोर्टीन का आंसर। और ऐसा कौन सा ऑप्शन है हमारे पास यहाँ पर, थर्ड ऑप्शन दिया गया है। सो फोर्टीन का जो सही आंसर होना चाहिए बच्चों वो हमारा तीसरा ऑप्शन होना चाहिए। क्लियर।
चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं next question, that is question number 15। क्या है देखिए इसके अंदर, इसमें आपको दिया गया है कि the real number c for which this equation has two real and distinct root in 0 से 1। देखिए इस इक्वेशन की 0 से 1 में दो डिस्टिंक्ट रियल रूट्स होने चाहिए। तो एक काम करें बच्चों, अपन इसको एक कर्व मान लेते हैं, y बराबर थ्री एक्स की power five plus two x cube, ठीक है, और इसको देखते हैं कि ये कैसा है, ठीक है। So dy by D x बराबर कितना होगा बच्चों, dy by D x बराबर फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन एक्स की power four plus six x square, x square common आ जाएगा, थ्री कॉमन आ जाएगा, so five x square plus two. So अगर बात करें बच्चों नंबर लाइन पर, ठीक है, तो इधर जीरो एक क्रिटिकल पॉइंट आ रहा है, इधर कुछ नहीं आ रहा है, बट इसकी भी पावर टू है तो पॉजिटिव पॉजिटिव। इसका मतलब क्या हुआ कि इसका dy by D x positive है, मीन्स ये जो 5 डिग्री का जो इक्वेशन है ये हमेशा ही बढ़ता रहेगा, ठीक है। x equal to zero पर ये जीरो से पास होगा और हमेशा बढ़ता रहेगा, ठीक है। अच्छा, ऑलवेज इंक्रीजिंग है ये, ठीक है, ऑलवेज इंक्रीजिंग है, और दूसरे साइड में आ, साथ में एक पॉइंट सी है, ठीक है, तो वो y बराबर c का जब आप ग्राफ बनाएंगे तो इसका और इसका तो हमेशा एक ही पॉइंट आएगा, ठीक है ना। तो आपसे पूछा है कि c के से कितने क्या होंगे real number c for which the, ऐसा कौन सा c होगा जब इसके दो रूट होंगे, तो बच्चों ऐसा कोई c नहीं होगा, ठीक है ना, ऐसा कोई भी c present ही नहीं है आपका, ना एक से दो के बीच, ना माइनस एक से दो के बीच, ना दो, दो से तीन के बीच में विद्यमान नहीं है, ठीक है ना, c का मान विद्यमान नहीं होगा, डज नॉट एग्जिस्ट होगा, ठीक है, क्योंकि एक ग्राफ हमेशा जो है फाइव डिग्री का जो इक्वेशन है वो हमेशा कैसा है बच्चों आपके पास में इंक्रीजिंग है, तो इसका तीसरा ऑप्शन सही होगा, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 16। क्या है देखो, the value of p so that this has exactly one solution. देखो बच्चों, ये एक कर्व, ये दूसरा कर्व, इन दोनों का एग्जैक्टली एक सॉल्यूशन, ये एक स्ट्रेट लाइन, ये एक कर्व, that means ये इसको किसी पॉइंट के ऊपर क्या कर रही है, टच कर रही है। ये जो भी कर्व होगा एक रफली डायग्राम, ये इसका जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन होगा इसके ऊपर टच करेगी, ठीक है। इस स्ट्रेट लाइन का y बराबर p x minus one slope पता है हमें, m बराबर p, उसके स्लोप के बारे में बात कर लेते हैं कर्व को। तो कर्व को मान लिया y बराबर थ्री एक्स की power four, so d y by d x कितना आएगा बच्चों, ट्वेल्व एक्स क्यूब। मान लेते हैं कि बच्चों ये पॉइंट अल्फा कोमा बीटा है, तो इस पॉइंट पर स्लोप कितनी आ जाएगी, ट्वेल्व अल्फा क्यूब। अच्छा, इस पॉइंट पर जो स्लोप होती है वही टेंजेंट की स्लोप होती है जो आपको कितनी दे रखी है बच्चों, p दे रखी है। तो एक तो ये इक्वेशन आ जाएगी।
दूसरा, ये जो पॉइंट अल्फा कोमा बीटा है, ठीक है, ये इस पॉइंट इसके ऊपर लाई करेगा क्योंकि दोनों का इंटरसेक्शन पॉइंट है स्ट्रेट लाइन और इसका, तो इसमें x की जगह पे अल्फा पुट कर दीजिए। सो थ्री अल्फा की पावर फोर बराबर p अल्फा माइनस वन। एक काम करते हैं, अल्फा निकाल लेते हैं पहले, p का मान यहाँ पुट कर दूं twelve alpha cube. So three alpha की पावर फोर बराबर ट्वेल्व अल्फा की power four minus one, so nine alpha की पावर फोर बराबर वन। ठीक है, तो यहां से p की क्या वैल्यूज आ रही है हमारे पास, देखो अल्फा की पावर फोर बराबर वन बाई नाइन, तो अल्फा स्क्वायर बराबर होगा बच्चों वन बाई थ्री। ठीक है ना, alpha minus alpha square minus one by three नहीं हो सकता क्योंकि अल्फा स्क्वायर हमेशा पॉजिटिव होता है। फिर अल्फा की दो वैल्यूज आएगी one by root three and minus one by root three. हाँ, अब अल्फा की दोनों वैल्यूज पॉसिबल हो सकती है। अल्फा की ये वैल्यू जब आप यहाँ पुट करेंगे तो p के आपको पॉसिबल वैल्यूज पता चल जाएगी, बट आपको कहा गया है कि p हमेशा पॉजिटिव होगा, तो पॉजिटिव तभी आएगा जब अल्फा को क्या लोगे आप वन बाई रूट थ्री। जब आप अल्फा को वन बाई रूट थ्री लेंगे तो p बराबर आ जाएगा आपके पास में ट्वेल्व इंटू अल्फा को वन बाई रूट थ्री यहाँ पुट कर दीजिए, so twelve divide by one by root three पर कितना होगा थ्री रूट थ्री, थ्री से इसको डिवाइड कर दीजिए तो यहां से आ जाएगा हमारे पास फोर बाई रूट थ्री। ठीक है, कौन सा ऑप्शन है बच्चों, फोर्थ ऑप्शन। सो सिक्सटीन का सही आंसर होना चाहिए चौथा ऑप्शन। क्लियर है सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं और बात करते हैं आगे क्वेश्चन नंबर सेवनटीन। क्या है सेवनटीन क्वेश्चन में देखो, तो angle of intersection between the curve this and this is, इन दोनों कर्व के बीच में एंगल ऑफ इंटरसेक्शन क्या होगा। देखो एक काम करते हैं बच्चों, पहले तो इसकी स्लोप निकालते हैं कितनी आ रही है, देखिए two x plus two y into d y by d x बराबर कितना zero, two two a square zero, so m one बराबर आ गया माइनस एक्स अपॉन वाई। ठीक है, ऐसे दूसरे वाले का निकालें, दूसरे वाले का आएगा two x minus two y into d y by d x बराबर जीरो, सो एम टू बराबर आ गया x upon y. M one और एम टू दोनों आगे, अच्छा दोनों एक्स बाई वाई के फॉर्मेट में आ रहे हैं, तो आज आंसर आपके पास में सीधा नहीं आएगा। तो टेन थीटा बराबर m two minus m one कर देते हैं, इसमें से इसको घटा देते हैं, so that is two x upon y divide by one plus m one m two, दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, so minus x square by y square कितना आएगा, y square minus x square. अच्छा x square minus y square आपको ए स्क्वायर दे रखा है, so y square minus x square तो आ जाएगा minus a square, और ऊपर है हमारे पास में टू एक्स एलसीएम लेंगे तो ऊपर आ जाएगा two x y divide by minus a square और इसका मॉड, ठीक है ना, क्यों मॉड होता है फॉर्मूले के अंदर, लेकिन आपको x और y चाहिए होगा, ठीक है ना, x square minus y square तो आपको दे रखा था दोनों का प्रतिच्छेद बिंदु, लेकिन इंटरसेक्शन पॉइंट पर अब x और y निकालने के लिए आपको इन दोनों को सॉल्व करना ही पड़ेगा और कोई ऑप्शन नहीं है, ठीक है। तो एक काम कीजिए, इन दोनों को एक बार जोड़ दीजिए। सो टू एक्स स्क्वायर बराबर आ जाएगा कितना, root two plus one time a square, और एक बार इक्वेशन वन में से टू को सब्ट्रैक्ट कर दीजिए। सो टू वाई स्क्वायर बराबर कितना आ जाएगा, root two minus one time a square, ऐसा आ जाएगा। बिल्कुल ए स्क्वायर कॉमन ले लीजिए, root two minus one two time. इन दोनों को मल्टीप्लाई कर देते हैं ना, क्योंकि अपने को x इंटू वाई चाहिए। तो देखो four x square y square बराबर root two minus one into root two plus one, that is two minus one into a square into a square, a की पावर फोर। स्क्वायर रूट कर दीजिए, टू एक्स वाई बराबर प्लस माइनस ए स्क्वायर, ठीक है। वैसे मॉड लेना है तो इससे कोई फर्क पड़ेगा नहीं, तो यहाँ पुट करोगे ए स्क्वायर या प्लस माइनस ए स्क्वायर में से कुछ भी, तो divide by minus a square, इसका mod that will be equal to one. So tan theta हमेशा वन आएगा, इसका मतलब थीटा की वैल्यू क्या होगी बच्चों, पाई बाई फोर। सो सेवनटीन का जो सही आंसर होगा बच्चों वो होगा आपका दूसरा ऑप्शन। हाँ, इस टाइप से कभी आ जाए, ये जैसे ज्यादातर M one M two minus one आ जाता है ऐसे क्वेश्चन, बट कभी नहीं आए तो घबराने की बात नहीं, इस तरीके से आप उसको सॉल्व कर लीजिए। क्लियर? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे की ओर, करते हैं बात question number 18, the distance between the origin and the normal to the curve at x equal to zero. बात करते हैं x इक्वल टू जीरो पर नॉर्मल की इक्वेशन की, तो उसके लिए इसकी स्लोप चाहिए होगी, तो dy by D x बराबर थ्री इंटू ई की power three x plus four x. At x equal to zero m one कितना आएगा बच्चों, टेंजेंट की स्लोप कितनी आएगी, that is three plus zero that is three. लेकिन ये किसकी स्लोप है बच्चों, टेंजेंट की, तो नॉर्मल की स्लोप कितनी हो जाएगी, एम टू बराबर minus one by three. At x equal to zero y कितना आएगा बच्चों, इसमें जीरो पुट कर दो तो ये तो हो जाएगा वन और ये zero, so that is one. So ये पॉइंट और ये स्लोप, तो equation of normal find out कर लेते हैं। सो y minus one बराबर minus one by three x minus zero, so three y minus three बराबर minus x, so x plus three y minus three बराबर जीरो। इसकी ओरिजिन से डिस्टेंस आपसे पूछी गई है, तो बहुत आसानी से निकाल सकते हो आप, पुट कर दीजिए इसमें zero comma zero, so zero zero minus three divide by one plus nine and that is root ten, ठीक है। सो थ्री बाई रूट टेन ये होनी चाहिए बच्चों ओरिजिन से परपेंडिकुलर डिस्टेंस। ऐसा कौन सा ऑप्शन है बच्चों, फोर्थ ऑप्शन आपका। सो 18 का सही आंसर होगा हमारा फोर्थ ऑप्शन।
क्लियर है? बहुत ही आसान क्वेश्चन था बच्चों ये तो। आगे चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 19 की ओर। The normal to this curve at the point this is y बराबर this, then the value of 3m square। देखो ये नॉर्मल की इक्वेशन है इस पॉइंट पर, तो हम निकालते हैं एक नॉर्मल की इक्वेशन, हमें भी पता होती है। अच्छा नॉर्मल की स्लोप निकाल लेते हैं, इसमें m दे रखी है, एक अपन निकालते हैं, दोनों को कंपेयर कर लेंगे, क्या आएगी देखो थ्री एक्स स्क्वायर बराबर two y into d y by d x, तो कितना आएगा एम वन बराबर एम वन बच्चों टेंजेंट की स्लोप लेता हूं मैं हमेशा, एम टू किसकी होती है नॉर्मल की स्लोप, एम वन बराबर आएगा बच्चों three by two x square by y, three by two x square, x square कितना है बच्चों पॉइंट, एम स्क्वायर एक्स है तो एक्स स्क्वायर एम की power four divide by y y y y है बच्चों माइनस एम क्यूब, ठीक है। So 3 by 2 into m की power 4 minus this, so that will be equal to minus 3 by 2 into m, एक m ऊपर बच जाएगा। लेकिन ये क्या है बच्चों m1 tangent की स्लोप, तो नॉर्मल की स्लोप m2 बराबर कितना होगा 2 डिवाइड बाई थ्री एम। ये भी बच्चों नॉर्मल की स्लोप है और आपको दिया गया है कि नॉर्मल का इक्वेशन ऐसा है, मतलब m भी नॉर्मल की स्लोप है, इसका मतलब ये हुआ कि m और टू बाई थ्री एम दोनों क्या होंगे बच्चों, अच्छा थ्री एम नीचे है ध्यान रखो ना, three m will be in divide, तो ये आ जाएगा हमारे पास में रिलेशन। यहां से आपसे पूछा है थ्री एम स्क्वायर, तो इसको इधर क्रॉस मल्टीप्लाई कर दीजिए, सो थ्री एम स्क्वायर का मान आ जाएगा डायरेक्ट that is to, और ऐसा अगेन ऑप्शन है बच्चों सेकंड, सो 19 का भी सही आंसर होगा आपका दूसरा ऑप्शन। क्लियर सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 20। 20 में पूछा maximum value of this function, इस फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी। तो एक काम करते हैं, इसको फंक्शन मान लेते हैं y बराबर x, x square minus two x plus one, ठीक है। तो y बराबर कितना आ जाएगा x cube minus two x square plus x, तो dy by D x कितना आ जाएगा dy by D x बराबर three x square minus four x plus one, ठीक है। अब बात करते हैं अपन इसके अंदर फैक्टराइजेशन की, so three x minus one into x minus one, so one by three and one, दो पॉइंट आ रहे हैं, एक वन बाई थ्री दूसरा one plus minus plus. Cubic equation है, एक्स क्यूब का कोएफिशिएंट पॉजिटिव, वन बाई थ्री और वन, इधर इंक्रीज होगा फिर डिक्रीज होगा फिर वापस इंक्रीज होगा। तो आपसे पूछा है कि जीरो से टू के अंदर है ना, जीरो कहीं इधर होगा, ठीक है ना, इधर चेक कर लेते हैं कहीं पर, सो जीरो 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 पर वैल्यू आ रही है हमारे पास, आ, इसमें चेक करें जीरो पर वैल्यू कितनी, जीरो ही आ रही है, तो जीरो इसका एक रूट है एक्चुअली, ठीक है ना, जीरो एक रूट है। इधर वन बाई थ्री आ रहा है, बीच में वन आ रहा है, अपने को कहाँ तक जाना है बच्चों, टू तक जाना है। टू पर वैल्यू कितनी आएगी, टू वन माइनस टू, तो टू पर वैल्यू कितनी आएगी बच्चों, वन आएगी, है ना, टू पर वैल्यू वन आएगी, टू कॉमा वन, ठीक है, लेकिन ओपन इंटरवल के अंदर है, ठीक है। तो इस वाले पार्ट के अंदर आपको बताना है कि बच्चों इसकी मैक्सिमम वैल्यू क्या होगी, ठीक है। इतना पार्ट आपको दिया है, x zero से टू के बीच, ये वन बाई थ्री है, ये वन है, ये देखो वन पर तो मैक्सिमम है नहीं, टू पर आपको निकालनी नहीं है क्योंकि टू पर ओपन इंटरवल है, ठीक है, नहीं तो वहां पर वन हो जाती है आपके पास। इसका मतलब जो मैक्सिमम वैल्यू आएगी वो कौन से पॉइंट पे होगी, इस पॉइंट पर होगी आपकी, ठीक है। इस पॉइंट पर वैल्यू कितनी आ रही है, वन बाई थ्री पर। So f of one by three will be equal to one by three and one minus one by three that is two by three, so that is four by nine. Answer आ जाएगा फोर बाई ट्वेंटी सेवन। क्लियर है? ऐसा कौन सा ऑप्शन है, देखो सेकंड ऑप्शन। क्लियर? हाँ, अगर वहां पर ओपन की जगह पर अगर क्लोज इंटरवल होता, ठीक है, तो फिर आपके पास में जो मैक्सिमम वैल्यू हो जाती वो टू पर हो जाती और उस केस में फिर आंसर कितना होता, वन होता आपका। क्लियर है? चलिए आगे चलते हैं, बात कर लेते हैं next point, next question, that is question number twenty one. देखो आपको एक रिलेशन दिया गया है, एक इक्वेशन दी गई है, पूछा गया है कि एटलीस्ट वन रियल रूट कहाँ लाई करेगा। ऐसा क्वेश्चन आपने किए हैं बच्चों बहुत सारे। जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है तो हम हमेशा दिमाग लगाते हैं कि इस पर एल एम वी टी, ठीक है। आपको जो इक्वेशन दी गई है उसको इंटीग्रेट करके, उसका इंटीग्रेशन क्या होगा, four a x cube x की power four divide by four plus three b x cube divide by three plus two c x square by two plus d x plus e, ठीक है। फोर कट जाएगा, सो ए एक्स की power four plus b x cube plus c x square plus d, ठीक है। अगर इसके अंदर जिस भी इंटरवल में एल एम वी टी लगेगी ना, उसी इंटरवल के अंदर इसका at least one real root lie करेगा। ये तरीका होता है करने का। तो बात करते हैं इस फंक्शन के लिए कहां पर एल एम वी टी लग रही है। अच्छा, एक तो देखो जीरो बहुत सारे ऑप्शंस में, तो एक तो एफ ऑफ जीरो निकाल लेते हैं, डी एक्स प्लस ई आएगा ना, तो ये आ जाएगा आपके पास ई, ठीक है। अब बात करते हैं थ्री माइनस थ्री और माइनस वन, तो थ्री भी दो बार आ रहा है तो एफ ऑफ थ्री निकाल लेते हैं। देखो जो ज्यादा बार आ रहा है उसको निकालना है ताकि कम से कम आइडिया लग जाए कि हाँ इधर इसको जाने पड़ेगा अपने को। वैसे तो सभी भी निकालना पड़ता है, बट पहले इसको देख लेते हैं। एफ ऑफ थ्री, देखो इस पूरे में से थ्री कॉमन आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या x, ठीक है, इन सभी में से x common ले लिया, सो थ्री कॉमन ले लिया। क्यों लिया? क्योंकि ट्वेंटी सेवन ए दे रखा था हमने, तो यहाँ पर ताकि ट्वेंटी सेवन ए आ जाए। तो twenty seven A plus nine B plus three C plus D, बिल्कुल यही बच जाएगा, प्लस ई। और ये आपको जीरो दिया गया है तो जीरो प्लस ई ये भी कितना आ गया ई। तो एफ ऑफ जीरो पर भी वैल्यू ई है, एफ ऑफ थ्री पर भी वैल्यू ई है, इसका मतलब पॉलिनोमियल इक्वेशन है, अवकलनीय होगा हमेशा, कंटिन्यूअस होगा, डिफरेंशिएबल होगा। सो जीरो से तीन के अंदर आपकी एल एम वी टी लगेगी। माइनस वन पर निकालोगे तो वैल्यू जीरो नहीं आएगी क्योंकि एक ऐसा रिलेशन मिलेगा जिससे रिलेटेड डेटा आपको नहीं दिया गया, माइनस थ्री पर भी नहीं है, फोर पर भी नहीं दिया गया है। इसलिए सिर्फ अकॉर्डिंग टू the data हम यही कह सकते हैं कि जीरो से तीन में कंफर्म इसका एक रियल रूट जरूर एग्जिस्ट करेगा। क्लियर है? तो इसलिए इसका जो सही आंसर होगा वो हो गया हमारा तीसरा ऑप्शन। चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू की ओर, देखते हैं क्या करना है इस क्वेश्चन में। आपको यहाँ पे एक फंक्शन दिया गया है एफ ऑफ एक्स, ठीक है, और आपको इंक्रीजिंग बताना है कौन से इंटरवल में होगा। So f dash x will be equal to one minus one upon one plus x. Check करते हैं कौन से इंटरवल में इंक्रीजिंग होगा। One plus x minus one divide by one plus x, one से वन कट जाएगा, so x divide by one plus x. तो देखिए दो क्रिटिकल पॉइंट्स आ रहे हैं, एक माइनस वन एक जीरो, पॉजिटिव नेगेटिव। वैसे भी देखो बच्चों आपको पीछे की तरफ चेक भी नहीं करना है क्योंकि आपको दिया गया है x minus one से बड़ा है, और क्यों दिया गया है ये भी समझ गए होंगे क्योंकि इसकी डोमेन में सिर्फ यही पॉइंट्स लाई कर रहे हैं। तो इसके आगे आपको इंक्रीजिंग के बारे में बात करना है, तो इंक्रीजिंग कहां पर होगा बच्चों, इस इंटरवल के अंदर जहां पर एफ डैश एक्स पॉजिटिव होगा। तो ऐसा ऑप्शन कौन सा है बच्चों, पहला ऑप्शन जीरो से इनफाइनाइट। तो ये तो बहुत ही एक आसान सा क्वेश्चन था आपके, और जिसका फर्स्ट आंसर आपका सही होगा। क्लियर है? चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे की ओर, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री। क्या है देखो, x बराबर ये, x बराबर दो are the extreme point of this function then alpha and beta. देखो बच्चों अगर ये इसके चरम बिंदु है, इसके एक्सट्रीम पॉइंट्स है, तो ये इसके डिफरेंशिएशन को सेटिस्फाई करेंगे ना। डिफरेंशिएशन क्या होता है, चरम बिंदुओं पर जीरो होता है। तो एक काम करते हैं, इसका डिफरेंशिएशन निकालते हैं। F dash x will be equal to कितना आएगा, अल्फा बाई एक्स, है ना, लॉग मॉड एक्स का डिफरेंशिएशन ही होता है बच्चों वन बाई एक्स, ठीक है, प्लस टू बीटा एक्स और प्लस वन। पुट कर देते हैं इसमें माइनस वन एक तो, so minus alpha plus two beta plus one बराबर जीरो। एक इसमें बच्चों टू पुट कर देते हैं, सो टू पुट करेंगे तो आएगा alpha by two plus four beta plus one बराबर जीरो।
ठीक है, यहाँ से इस इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई कर दे, so alpha plus eight beta plus two बराबर जीरो, और ये इक्वेशन नंबर वन और ये इक्वेशन नंबर टू। तो इन दोनों को एक काम करते हैं, जोड़ देते हैं। तो जोड़ेंगे तो इससे ये कैंसिल आउट हो जाएगा, तो यहाँ कितना आएगा, देखो यहाँ पर था अल्फा बाई एक्स और यहाँ पर था प्लस टू बीटा एक्स, ठीक है, तो यहाँ पर भी तो माइनस आएगा, एक्स की वैल्यू अपन ने क्या पुट की थी माइनस, तो ये भी माइनस साइन, ठीक है। तो अब देखो eight beta minus two beta, so that is six beta, ठीक है ना, ये तो कट गया अल्फा और माइनस अल्फा, इधर आएगा टू प्लस वन, सो ये आ जाएगा three will be equal to zero, तो बीटा का मान आ गया बच्चों माइनस वन बाई टू, ठीक है। Beta minus one by two आप पुट कर दीजिए किसी एक इक्वेशन में, पहले इक्वेशन में पुट कर देते हैं, तो अल्फा बराबर कितना आ जाएगा बच्चों वन माइनस टू बीटा, और टू बीटा बराबर कितना है बच्चों माइनस वन, तो अल्फा बराबर कितना आ जाएगा टू आ जाएगा हमारे पास, ठीक है। तो अल्फा की वैल्यू टू और बीटा की value minus one by two, ऐसा कौन सा ऑप्शन है, थर्ड ऑप्शन, जो कि हमारा सही आंसर होगा। क्लियर। सो चलिए बच्चों आगे बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 24 की ओर, देखते हैं इस क्वेश्चन को। सो, यहाँ पर क्या है, the value of c in the Lagrange mean value theorem for which this function when x belong to zero से वन। देखो अगर जीरो से वन में इसमें एलएमवीटी लग रही है हमारी, एलएमवीटी जब लगती है तो अपन एलएमवीटी लगा देते हैं, uh, मान लेते हैं कि c इसी इंटरवल में है, so f dash of c will be equal to f of one minus f of zero divide by one minus zero, ठीक है। कितना आ जाएगा देखो, ये आ जाएगा हमारे सामने। जब एफ ऑफ वन के बारे में बात करेंगे, सबसे पहले एफ डैश ऑफ सी के बारे में बात कर ले, इसका डिफ्रेंशिएट कर लेते हैं। देखो एक बार f dash x will be equal to आ जाएगा three x square minus eight x plus eight, तो इसमें सी पुट कर दीजिए तो ये आ जाएगा देखो हमारे पास three c square minus eight c और प्लस एट बराबर f of one, f of one के लिए देखो इसमें वैल्यू पुट करो one minus four plus eight plus eleven minus f of zero, f of zero कितना हो जाएगा eleven divide by one minus zero, कितना आ रहा है देखो ये तो कट जाएगा। सो रिलेशन जो आएगा हमारे सामने यहाँ से वो मिल रहा है देखो अपने को three c square minus eight c और क्या आएगा एट से एट भी काट दो, ये भी पॉजिटिव का है, so one minus four minus three इधर आके हो जाएगा प्लस थ्री बराबर जीरो। तो सी के देखो दो मान आ रहे हैं, eight plus minus sixty four minus four into nine, nine into four thirty six divide by six, ठीक है। तो इसमें से एक काम करते हैं, फोर को कॉमन ले लेते हैं और काट देते हैं। So four plus minus four common लेंगे कितना बचेगा sixteen minus nine, that is root seven by three. लेकिन ये जो दो वैल्यूज आ रही है इसमें सी जो आता है वो हमेशा आपका इसी इंटरवल में होना चाहिए, क्योंकि आपको ऑप्शन में दोनों ऑप्शन दिए गए हैं। तो ये जो वैल्यू है ये वन से बड़ी है, ठीक है, तो वन से जो छोटी वैल्यू है वो सिर्फ एक ही होगी और वो है हमारे पास में दूसरा ऑप्शन। क्लियर है? तो यही होगा सही आंसर। चलिए इसी के साथ चलते हैं आगे की ओर, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर 25 की ओर। क्वेश्चन नंबर 25 देखो क्या है हमारा। क्वेश्चन नंबर 25 में आपको बोला गया है कि P and Q are the positive real number such that P square plus Q square बराबर 1, then find the value of P plus Q। एक काम करते हैं, देखो यहां से Q square की वैल्यू निकाल लेते हैं, कितनी आ जाएगी 1 माइनस पी स्क्वायर। P और Q positive बोला गया है तो Q की वैल्यू आ जाएगी root over one minus P square. Plus sign लेंगे क्योंकि Q भी कैसा होगा, पॉजिटिव। तो यहां जब पुट करेंगे तो P plus root over one minus P square ऐसा आ जाएगा P plus Q। तो ये देखो P का एक फंक्शन बन गया f of P। तो जब इस फंक्शन की मैक्सिमम वैल्यू होगी तभी P plus Q होगा आपका मैक्सिमम। और ये मैक्सिमम कब होगा, जब इसका डिफरेंशिएशन आपका क्या होगा, f dash P, जो भी क्रिटिकल पॉइंट्स आएंगे वहां से पता चलेगा। तो देखते हैं कितने क्रिटिकल पॉइंट्स आते हैं। P का differentiation 1 minus P divide by root over 1 minus P square divide by, अच्छा डिवाइड बाई कुछ भी नहीं आएगा, ये आ जाएगा, so that will be equal to zero. ठीक है, इसको जब जीरो करोगे तो आपको मिलेगा वन माइनस पी स्क्वायर का रूट माइनस पी बराबर जीरो। एलसीएम ले लिया या सीधा इसको इधर लाके क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो सीधा ऐसा ही आ जाएगा आपके सामने, ठीक है ना, root over one minus P square बराबर P, squaring on both side, so one minus P square बराबर P square, so two P square बराबर वन, सो पी बराबर one by root two. P square की वैल्यू वन बाई टू वहां पुट करेंगे, पी स्क्वायर की one by two, so Q square भी वन बाई टू आएगा, तो वहां से क्यू की वैल्यू भी आएगी one by root two. P और क्यू दोनों आ गए हैं one by root two, one by two. अच्छा एक ही वैल्यू आ रही है, देखो one by root two, value तो दो आ रही है बट पी क्योंकि पॉजिटिव बोला गया है तो ओनली वन पॉइंट, तो उसी पॉइंट पर मैक्सिमम होगा। जब इन दोनों का जब आप सम करोगे यहाँ पुट करके तो जो सही आंसर आएगा वो आएगा हमारा फोर्थ ऑप्शन। क्लियर? चलिए बच्चों अब आगे स्टार्ट करते हैं हमारे इंटीजर टाइप क्वेश्चंस और उसके अंदर देखते हैं हमारा पहला क्वेश्चन। फर्स्ट क्वेश्चन में क्या पूछा गया है देखो, the largest positive value of the function f of x will be is root k where k belong to natural number, then find the value of k। देखो यदि ये फलन का अधिकतम धनात्मक मान जो है वो रूट के है, जहां पर k अगर आपका नेचुरल नंबर है तो आपको k का मान ज्ञात करना है।
तो देखो सबसे पहले तो ये जो दोनों की दोनों आपके पास में क्वाड्रेटिक दी गई है रूट के अंदर, वो आपके पास में डाउनवर्ड है और डाउनवर्ड होती है तो सबसे पहले अपने को उनकी डोमेन चेक करनी होती है। तो यहाँ से x 8 माइनस एक्स एक कॉमन लेंगे तो x minus eight ये पॉजिटिव होना चाहिए माइनस साइन के साथ में, तो यहाँ से आपको मिलेगा x into x minus eight will be less than equal to zero. तो इसका जो डोमेन होगा बच्चों वो जीरो से एट के बीच में आएगा, ये पहला पार्ट, ठीक है। ऐसे ही दूसरे वाले को भी चेक करना पड़ेगा, उसमें माइनस साइन से अगर मल्टीप्लाई कर दे तो x square positive minus forty seven x plus forty eight, ये पॉजिटिव, ये नेगेटिव और ये पॉजिटिव, ये कैसा होना चाहिए, less than equal to zero होना चाहिए। क्यों? क्योंकि ये पॉजिटिव होना चाहिए तो माइनस साइन से मल्टीप्लाई करने के बाद ये नेगेटिव होने चाहिए। इसके फैक्टर्स हो जाएंगे देखो सिक्स और एट, है ना, सिक्स माइनस एट, तो ये आ जाएंगे हमारे पास में देखो छह से लेकर के एट के बीच में डोमेन, प्लस माइनस प्लस, तो इसकी डोमेन तो छह से एट और इसकी डोमेन आ रही है जीरो से एट। जब भी दोनों की कॉमन डोमेन की बात होगी तो डोमेन कितनी आएगी बच्चों, सिक्स से एट, है ना। तो ये इसी इंटरवल के अंदर ये फंक्शन आपका एग्जिस्ट करेगा। और अब देखो अपन इसका एनालिसिस करते हैं, क्योंकि दोनों के दोनों डाउनवर्ड क्वाड्रेटिक है तभी एग्जिस्ट करेगी जब पॉजिटिव होगी। तो एक तो है बच्चों आपके पास में इस टाइप की क्वाड्रेटिक, ठीक है, जिसका पहला पॉइंट जीरो और दूसरा पॉइंट एट है। रूट लगाने से सिर्फ कंप्रेस होता है आपके पास में आपका ग्राफ और कोई फर्क नहीं पड़ता है। दूसरे वाले की जो आपके पास में रूट्स की बात करें या जो डोमेन की बात करें वो है बच्चों सिक्स से एट के बीच में, ठीक है ना, इस तरीके से छह से लेकर के आठ के बीच में। अब यही कॉमन डोमेन है हमारे पास में, मींस इन्हीं पॉइंट्स में से सिक्स से एट तक जो हमारी डोमेन रहेगी यहाँ की इस क्वेश्चन के अंदर x की जो वैल्यूज होगी सिक्स एट, उन्हीं में से किसी न किसी एक पॉइंट पर इनका जो डिफरेंस होगा बच्चों वो अधिकतम होगा, ठीक है, क्योंकि ये पहला फंक्शन है, आ, इस पॉइंट से लेकर के इस पॉइंट के बीच में किसी पॉइंट के ऊपर पहले फंक्शन की वैल्यू होगी, दूसरे की होगी, और दोनों का जो डिफरेंस है वो क्या होगा आपका आ, वो रहेगा। तो देखो अब डिफरेंस की अगर अपन बात करें तो इसके ऊपर ये जैसे पॉइंट है, अगर ये सबसे पहला पॉइंट की बात करें तो x इक्वल टू सिक्स हमारा डोमेन का पहला पॉइंट है, तो इस फंक्शन पर तो वैल्यू यहाँ पर होगी, और इसी पॉइंट के ऊपर बात कर रहे हैं एक वर्टिकल लाइन इस पॉइंट के ऊपर यहाँ पर होगी, ऐसा कुछ रहेगा। अब जब अपन आगे बढ़ेंगे तो इसमें तो ऊपर बढ़ेंगे, जैसे छह से आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन के अंदर तो इसमें तो अपन आगे बढ़ेंगे और इसके अंदर अपन इधर नीचे की तरफ आएंगे, तो इससे इधर जब जा रहे हैं तो देखो वैल्यू कम हो रही है ना, इसके कंपैरेटिव वैल्यू कम हो रही है, फिर कम हो रही है, फिर कम हो रही है, फिर कम हो रही है, इस तरीके से चलती रहेगी।
तो आप बहुत ही आसानी से देख सकते हैं कि मैक्सिमम इसी पॉइंट पर रहेगी आपकी वैल्यू जब x कितना होगा 6। तो आप यहाँ पर x की वैल्यू 6 पुट कर दीजिए, तो 6 इसका तो रूट है, तो ये वाला फॉर्मेट तो जीरो हो जाएगा आपका, ये वाला पार्ट तो पूरा क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। और इसमें 6 पुट कर दीजिए, सो इसके अंदर जब आप 6 पुट करेंगे तो आपके पास में आंसर आएगा, x कॉमन ले लीजिए 6 और 8 minus six that is two, so 6 into two that is root twelve, और यही होगी बच्चों आपकी। और वैसे भी आप देख सकते हो बच्चों ये तभी मैक्सिमम हो पाएगा क्योंकि इसमें से इसको घटा रहे हैं, जब ये टर्म जीरो हो जाएगी तभी ये बच्चों क्या होगा आपके सामने मैक्सिमम होगी। लेकिन जीरो तो बच्चों 8 पर भी है, 8 पर ये भी जीरो हो रहा है, ठीक है। तो ऐसा पॉइंट लेना है जहां पर आपके पास में क्या आ जाए, तो रूट ट्वेल्व आ रहा है आंसर, रूट के के फॉर्मेट में दिया गया है, तो के की वैल्यू आ जाएगी बच्चों हमारे पास 12। अगर कंपेयर करेंगे तो k will be equal to 12 और यही है हमारा सही आंसर। क्लियर, काफी अच्छा क्वेश्चन था। आगे चलते हैं, बात करते हैं बच्चों क्वेश्चन नंबर 2 के बारे में। क्या है देखो क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 2 के अंदर कंसिडर दी ग्राफ y बराबर 2x and x square minus x y plus two y square बराबर 28। ये दो आरेख आपको दिए गए हैं, तो दोनों वक्रों के प्रतिच्छेद कोण की स्पर्शज्या का निरपेक्ष मान क्या है जहां पर वे मिलते हैं, ठीक है। The absolute value of the tangent means tan theta की वैल्यू जहां पर वो मिलते हैं, between the two curve at the points where they meet each. देखो बात करते हैं बच्चों, इसके अंदर अगर आ, बात करें तो dy by D x बराबर कितना आ जाएगा बच्चों, dy by D x बराबर 2, मीन्स एक स्लोप तो आपके पास में कितनी आ गई 2, ठीक है ना। टेंजेंट की वैल्यू पूछिए मीन्स जहां पर दोनों मिलते हैं वहां पर उनके बीच वहां पर जो स्पर्श रेखाएं होगी उनके कोण, तो m1 बराबर तो 2 आ गया। अब m2 के बारे में बात करते हैं, उसके लिए इसकी स्लोप निकालने के लिए इसको डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। x का करेंगे तो y, y का करेंगे तो x into d y by d x plus four y बराबर zero, four y into d y by d x बराबर जीरो, ठीक है। कितना आएगा देखो dy by D x बराबर dy by D x बराबर dy by D x बराबर आ जाएगा हमारे पास में, आ, सबको उधर ले जाते हैं इनको, सो y minus two x, ठीक है, divide by four y minus x. अब देखो जब भी ये दोनों कर्व एक दूसरे को मिलेंगे, ठीक है, जो भी पॉइंट आएगा तो उसके लिए अपन क्या करेंगे, इसको इसके साथ सॉल्व करेंगे, मीन्स y को 2x पुट करेंगे और y को 2x पुट करना है, that means सीधा यहीं पर पुट कर देते हैं ना y को 2x, ठीक है ना। या ये कहे कि point x one comma y one है, दोनों का प्रतिच्छेद बिंदु, तो यहां पर भी होगा ठीक है, इस वाले कर्व में पुट करेंगे, इसमें पुट करेंगे, तो यहाँ से अपने को पता चल जाएगा y one minus two x one क्या है, जीरो, तो d y by d x क्या होगा, जीरो। तो एम टू का मान हमेशा कैसा आएगा, जीरो, चाहे कोई भी पॉइंट आए, तो आपको इस क्वेश्चन में सॉल्व करने की जरूरत नहीं है। M one two M two zero, तो अगर एंगल की बात करें टेन थीटा की, सो टेन थीटा बराबर m one minus m two, so two minus zero divide by one plus zero, so that is two. So tan theta का जो निरपेक्ष मान आएगा मॉड के साथ में अगर अपन बात करेंगे तो हमेशा टू रहेगा, इसका कभी भी चेंज नहीं होगा। क्लियर? ये था हमारा इंटीजर टाइप का सेकंड क्वेश्चन। क्लियर होगा सभी को? चलिए इसी के साथ चलते हैं, बात करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री की ओर। थर्ड में देखो क्या पूछा है, इसका मैक्सिमम वैल्यू एफ एक्स का। तो एक काम करते हैं, चेक करते हैं पहले तो वन से टू में कब मैक्सिमम होगा, f dash x, x square minus one into x square का differentiation two x minus x minus one into x का डिफरेंशिएशन वन। क्या कॉमन आ रहा है, एक्स माइनस वन कॉमन ले लीजिए, two x into x plus one और माइनस वन, एक फैक्टर तो एक्स माइनस वन और दूसरी क्वाड्रेटिक आ रही है two x square plus two x minus one. Solve कर लेते हैं इसको, क्वाड्रेटिक को सॉल्व कर लेते हैं। यहां से तो आ जाएगा x बराबर वन, इससे आएगा minus two plus minus four plus eight divide by two, तो ये आएगा minus one plus minus root three. तो अपने को बात कहाँ करनी है, वन से टू के बीच, ठीक है। तो देखो एक पॉइंट तो है हमारे पास में वन आ भी रहा है यहाँ से, इसमें दो, एक तो नेगेटिव है minus one minus root three, वो तो नेगेटिव, उस पर तो बात ही मत करो। एक पॉइंट और है रूट थ्री माइनस वन, उसको चेक कर लो इसके वन के इधर है या इधर। तो देखो root three minus one, root three होता है वन पॉइंट सेवन, माइनस one करोगे तो पॉइंट सेवन आएगा, ठीक है। तो पॉइंट सेवन का मतलब इसके पहले ही होगा, सो रूट थ्री माइनस वन भी इधर होगा। तो ये क्रिटिकल पॉइंट से एक पॉइंट इसके पहले भी आएगा, बट अपने को इधर ही देखना है। तो अल्फा इधर प्लस, इधर माइनस, फिर इधर आगे प्लस, आगे जो भी पॉइंट आएगा वो चलता रहेगा, ठीक है। तो वन से आगे अपने को अगर बात करनी है तो वन के बाद में ये फंक्शन कैसा है, यहाँ से दिखाई दे रहा है अपने को इंक्रीजिंग है, ठीक है ना। वन के बाद वन पर वैल्यू की अगर बात करें तो वन से वन में जीरो रहेगी, तो वन इसका पॉइंट होगा और इसके बाद में इंक्रीजिंग है। तो एफ एक्स का जो अधिकतम मान होगा वन से टू वाले इंटरवल के अंदर, वो कहां पर होगा बच्चों, टू पर होगा। तो इस वाले पॉइंट के ऊपर इसकी वैल्यू फाइंड आउट कर लेते हैं फंक्शन की, वही होगी आपकी मैक्सिमम वैल्यू। उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, f of two will be equal to, ठीक है, इसको इंटीग्रेट कर देते हैं टू से लेके four t minus one into d t.
T minus one का इंटीग्रेशन होगा बच्चों t minus one का whole square divide by two, इसमें लिमिट पुट कर दीजिए दो से लेके चार तक। सो चार माइनस एक कितना होगा, t minus one into d t, so t minus one का होल स्क्वायर, x की लिमिट थी हमारे पास, x को टू पुट किया था, सो टू से लेके फोर, तो इसमें जब फोर पुट करेंगे, हाँ तो देखो कितना आएगा, four minus one that is three, three का square nine, minus two put करेंगे तो वन और divide by two, so nine minus one eight, eight by two कितना आ जाएगा अपने पास फोर। तो इसका जो सही आंसर होगा क्वेश्चन नंबर थ्री का वो होगा हमारा आंसर फोर। क्लियर है सभी को? चलिए साथ ही चलते हैं आगे और बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की ओर। फोर में क्या दिया है देखो, एफ ऑफ फोर पूछा गया है अपने को, ठीक है। अच्छा एफ ऑफ एक्स स्क्वायर दिया गया है, तो पहले तो एफ ऑफ एक्स निकालते हैं कितना होगा, तो इसको बहुत साइड डिफरेंशिएशन कर दिया इसका, एफ डैश एक्स बराबर आ जाएगा एफ ऑफ एक्स। अब देखो आपको स्मॉल एफ ऑफ फोर पूछा है ना क्वेश्चन में, सारे डेटा को ध्यान से देखें तो एक्स को फोर पुट करना है, तो एफ ऑफ फोर बराबर आ जाएगा हमारे पास किसके, capital F dash of four. और capital F dash of four कहां से निकलेगा बच्चों, इसके अवकलन से। इसका बहुत साइड अवकलन करेंगे तो आएगा f dash x square into two x बराबर x square that is two x plus x cube that is three x square, ठीक है। इसमें दोनों साइड में x को फोर पुट कर देते हैं, ठीक है। तो एक x को तो कॉमन लेकर के काट दो पहले ही, ठीक है। और अब जब इसके अंदर क्या पुट करें, अच्छा इसमें फोर नहीं पुट करेंगे ना, क्योंकि capital F dash of four चाहिए, तो x को क्या पुट करना पड़ेगा, टू पुट करना पड़ेगा। तो ये बन जाएगा f dash of four will be equal to two plus यहाँ पर कितना आ जाएगा थ्री इंटू टू सिक्स और डिवाइड बाई एक टू देखो इधर भी है, ये आ जाएगा, तो एट बाई टू आंसर आएगा बच्चों फोर। तो इस क्वेश्चन का भी जो आंसर होगा बिल्कुल जो पिछले क्वेश्चन का जो आंसर आया था वो सेम आंसर है, that is four. Clear. चलिए इसी के साथ चलते हैं और बात करते हैं अपने इस पेपर के लास्ट क्वेश्चन के बारे में। और वो क्वेश्चन क्या है देखो हमारा, देखो एक चार डिग्री का पॉलिनोमियल है, बहुत ही अच्छी बात है, चार डिग्री का बहुपद है हमारे सामने, having extremum at x equal to one and two, ये इसकी चरम बिंदु है ना, x equal to one और दो इसके चरम बिंदु है। तो इसका मान क्या होगा, one plus p x by x square बराबर, सॉरी ये तो भी दे रखा है, बहुत बात है, ये भी दे रखा है, ये भी दे रखा है, फिर पूछा क्या है, then value of p of two. अच्छा इसका मतलब पी ऑफ टू अगर अपने को चाहिए तो अपने को क्या करना पड़ेगा बच्चों, यहां पर यहां पर अपने को निकालना पड़ेगा क्या, अपने को पॉलिनोमियल चाहिए होगा, तो इसके लिए देखो इस वन को तो उधर ले जाओ, इसका तो कोई काम नहीं। P x by x square बराबर कितना आ जाएगा, एक आ जाएगा। अब देखो पी एक्स चार डिग्री का अगर पॉलिनोमियल है तो ए एक्स की power four plus b x cube plus c x square, बस उसमें यही टर्म होगी, अगली टर्म नहीं होगी, क्योंकि ये लिमिट तभी एग्जिस्ट करेगी जब इसके अंदर एक्स स्क्वायर और उससे बड़ी टर्म हो। अगर उससे छोटी टर्म आएगी तो फिर वो क्या हो जाएगा, अनडिफाइंड हो जाएगा। जबकि हमें फाइनाइट लिमिट दे रखी है तो वो तभी पॉसिबल है जब ये क्या आ जाए, सिर्फ यही टर्म आ जाए। अब इसकी लिमिट कैलकुलेट करें, एक्स स्क्वायर बराबर one, limit x tending to zero पर, तो देखो ये तो जीरो हो जाएगा एक्स स्क्वायर, ये भी जीरो हो जाएगा, एक्स ऊपर बच जाएगा, यहां सी बच जाएगा, एक्स स्क्वायर कट जाएगा बराबर वन, तो सी का मान मिल गया अपने को कितना, वन। सी वन मिल गया और आपको बोला गया कि वन और टू इसके चरम बिंदु है, तो इस पी एक्स को एक बार डिफ्रेंशिएशन कर देते हैं। देखो पी डैश एक्स बराबर कितना आ जाएगा, four a x cube plus three b x square, और सी अपना वन आ चुका है बच्चों, तो ये आ जाएगा प्लस टू एक्स। ये अब वन और टू इसके चरम बिंदु है तो इसको सेटिस्फाई करेंगे, ठीक है। इस पॉइंट पर ये क्या होगा, जीरो होगा, पी डैश वन और P dash two zero. So one पर कितना आ रहा है देखो, four a plus three b plus two बराबर zero, so minus two, question number one. ऐसे ही टू पर भी जीरो होगा, टू पुट करते हैं, देखो कितना आएगा, thirty two a plus four into three twelve b बराबर, इसमें टू पुट करेंगे कितना आ जाएगा, माइनस चार। इन दोनों को सॉल्व कर लेते हैं, तो एक काम करते हैं, देखो इसको चार से मल्टीप्लाई करके इसमें से इसको घटा देते हैं ना, इसमें से इसको घटा दिया तो ये तो कट जाएगा, चार गुणा तीन बारह और बारह cancel out, so sixteen minus thirty two that is minus sixteen a बराबर माइनस एट और minus four, so that is minus, अच्छा इसको घटाया तो प्लस हो जाएगा, so eight plus minus eight plus four, so that will be कितना होगा, दैट इज माइनस फोर. तो ए बराबर आ गया हमारे पास वन बाई फोर। ए का वैल्यू वन बाई फोर पहली इक्वेशन में अगर पुट कर दे तो देखो बी आ जाएगा। बी कितना आ रहा है पहली वाली इक्वेशन से, थ्री बी बराबर है minus two minus four a, और ए है हमारे पास में कितना, प्लस वन बाई फोर, क्योंकि माइनस से माइनस तो क्या हो जाएगा, कट जाएगा। सो प्लस वन बाई फोर जब यहां पुट करेंगे तो माइनस कितना था, minus three b minus four a, so minus four into a की वैल्यू वन बाई फोर, तो ये कट जाएगा। सो थ्री बी बराबर कितना आ जाएगा बच्चों, माइनस थ्री, सो बी बराबर माइनस वन।
A और बी आ चुके हैं, सी पहले आ चुका था, तो पी एक्स बराबर आ गया हमारे पास कितना, पी एक्स बराबर आएगा x की power four by four plus minus b x that is minus x cube plus x square. P of two का वैल्यू पूछा गया है, सो पी ऑफ टू कितना आएगा देखो इसमें पुट करते हैं sixteen by four that is four minus eight और ये भी plus four, so that will be equal to zero. So P of two का जो वैल्यू आएगा वो जीरो आएगा, इसका मतलब पी ऑफ टू इसका क्या है बच्चों, इसका रूट होगा। क्लियर है? और यही था आपका इस पेपर का last question. Okay, thank you very much.
नमस्कार, Math-Chem डीटीएस में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम सॉलिड स्टेट का पोर्शन डिस्कस करने जा रहे हैं। पहला प्रॉब्लम क्या कह रहा है, an element crystallizes in face centre unit cell which edge length a, the distance between the centre of two nearest octahedral void. आपको पता है कि ऑक्टाहेड्रल वॉइड जो है एक तो बॉडी के सेंटर पर ऑक्यूपाई होगा, दूसरा एज सेंटर पर ऑक्यूपाई होगा। बॉडी का सेंटर आपके पास इस जगह पे है और एज का सेंटर इस जगह पे है और एक एज सेंटर यहाँ पे। जितने भी एजेस है एज के सेंटर पे ऑक्टाहेड्रल वॉइड प्रेजेंट होते हैं। इसकी एज लेंथ में ए मान ले तो इसकी ए मान ले तो जाहिर सी बात है ये हो जाएगी आपके पास ए बाई टू और यहाँ पे भी हो गई ए बाई टू। यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस निकालनी तो हम एक यहाँ पे एक ट्रायंगल कंसिडर कर सकते हैं। ये वाला डिस्टेंस ए बाई टू है, ये वाला डिस्टेंस भी ए बाई टू है और ये परपेंडिकुलर है एक तरह से, ठीक है ना। तो ये वाला डिस्टेंस जो होगा वो आपके पास क्या होगा, ए बाई टू का whole square plus A by two का होल स्क्वायर। तो ये वाला कितना होगा, टू ए का स्क्वायर डिवाइड बाई फोर, मतलब ए डिवाइड बाई रूट टू के बराबर आएगा। A divide by root two option third के अंदर आ रहा है, आपका आंसर थर्ड हो जाएगा। Next problem, the parameters of unit cell of a substance A is equal to 2.5, B is equal to 2.5 and C is equal to 4। यहाँ पे क्या दे रखा है, A is equal to B but not equal to C दे रखा है। दूसरी बात, अल्फा की वैल्यू एंड बीटा की वैल्यू दोनों की 90 डिग्री के बराबर दे रखी है, बट गामा की वैल्यू 120 डिग्री के बराबर दे रखी है, ठीक है। और ऐसा जो पैटर्न होता है वो हेक्सागोनल में होता है, इसलिए आपका आंसर कौन सा आएगा, फर्स्ट। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखिए, which of the following compound is likely to show both Frenkel and Schottky defects. Most एकदम सिंपल प्रॉब्लम है। एजीबीआर जो है वो शॉटकी और फ्रैंकल डिफेक्ट दोनों शो करता है, तो आंसर फर्स्ट हो जाएगा। Next problem, X melt at low temperature, मतलब इसका मेल्टिंग पॉइंट जो है वो कम है। दूसरी बात, it is a bad conductor of electricity, ठीक है। देखो ये वाला एस आई सी जो है वो नेटवर्क सॉलिड, नेटवर्क सॉलिड जो है ये इलेक्ट्रिसिटी की बैड कंडक्टर होती है, एक्सेप्ट किसको छोड़कर, ग्रेफाइट को छोड़कर, लेकिन इनका मेल्टिंग पॉइंट हाई होता है। यहाँ पे मेल्टिंग पॉइंट लो दे रखा है, इसलिए आपका आंसर ये नहीं हो सकता। मरकरी आपके पास, मरकरी में आपके पास मेटालिक बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं, ठीक है ना, जबकि ये इलेक्ट्रिसिटी का जितने भी मेटल होते हैं ज्यादातर इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिसिटी के कंडक्टर होते हैं। ZnS ionic solid है, ठीक है, तो आयनिक सॉलिड का मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, ज्यादा होता है, इसलिए ये भी नहीं हो सकता। CCl4 जो दे है, है CCl4 आपके पास मॉलिक्यूलर सॉलिड है, और मॉलिक्यूलर सॉलिड का मेल्टिंग पॉइंट लो होता है और इलेक्ट्रिसिटी के बैड कंडक्टर होते हैं, इसका डाइपोल मोमेंट की भी वैल्यू क्या है, जीरो के बराबर, इसलिए आपका आंसर कौन सा आएगा, फर्स्ट वाला आ जाएगा। Next problem, an element has FCC structure with unit cell A, the distance between center of two nearest tetrahedral void. ठीक है, आपको मालूम होना चाहिए कि टेट्राहेड्रल वॉइड जो है वो बेसिकली बॉडी के डायगोनल पर प्रेजेंट होता है। बॉडी के डायगोनल, बॉडी का डायगोनल ये है, इसका सेंटर ये है, ठीक है ना। तो कॉर्नर और सेंटर का जो सेंटर होता है, कॉर्नर और बॉडी के सेंटर का जो सेंटर होता है, इस जगह पे टेट्राहेड्रल वॉइड प्रेजेंट होता है, और दूसरा टेट्राहेड्रल वॉइड जस्ट इधर की तरफ आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, ऐसा बॉडी डायगोनल एक ऐसा भी होगा, यहाँ पे भी आपके पास क्या होगा, टेट्राहेड्रल वॉइड प्रेजेंट होगा। हमारे पास मिनिमम डिस्टेंस निकालनी, ठीक है ना, तो आपके पास एक तरह से ये वाली डिस्टेंस आपको निकालनी, तो वैसे कह सकते हैं कि यहाँ पे आपके पास ये वाली लेंथ ए है, ठीक है ना, यहाँ पे एक ट्रायंगल कंसिडर करो, ये वाली ए है, ये वाला एक तरह से मिड पॉइंट है, ठीक है ना। अब ये दोनों इक्वल है और ये दोनों इक्वल है, और इन दोनों को मिलाओगे तो ये इसके पैरेलल में आएगा, ठीक है ना। जब मिडल है तो अगर ये ए है तो मिड पॉइंट थ्योरम से यहाँ पे वैल्यू कितनी आएगी, ए बाई टू के बराबर। तो दो टेट्राहेड्रल वॉइड के बीच की डिस्टेंस कितनी होगी, ए बाई टू के बराबर हो जाएगी। Next problem, the ratio of number of atoms in simple cubic. Simple cubic में नंबर ऑफ एटम्स वन होंगे, बॉडी सेंटर के अंदर नंबर ऑफ एटम्स टू के बराबर, फेस सेंटर के अंदर नंबर ऑफ एटम्स फोर के बराबर, तो इनका रेशियो आपके पास one ratio two ratio four के बराबर आ जाएगा। Next problem, the element form CCP and A occupy half of the tetrahedral void. देखो बी जो है वो सीसीपी को ऑक्यूपाई कर रहा है, बाय the way B के एटम्स में एन मान लेता हूं, ठीक है ना। ए किसको ऑक्यूपाई कर रहा है, टेट्राहेड्रल वॉइड को, सॉरी ऑक्टाहेड्रल वॉइड को। Total number of octahedral void N के बराबर होंगे, ठीक है, लेकिन इसको पूरे को ऑक्यूपाई नहीं कर रहा है, हाफ को ही ऑक्यूपाई कर रहा है। While the oxygen atom occupy all tetrahedral void, oxygen atom, देखो जितने नंबर ऑफ एटम्स होंगे उतने ही आपके पास उसके जस्ट डबल आपके पास टेट्राहेड्रल वॉइड होंगे। टेट्राहेड्रल वॉइड टू एन के बराबर, और सभी को सभी को ऑक्यूपाई करेगा तो आप डायरेक्ट टू लोगे। आप पास इनका आपको स्ट्रक्चर बताना है, तो जाहिर सी बात इनका आप रेशियो ले लोगे तो वन रेशियो टू रेशियो फोर के बराबर, तो फॉर्मूला जो बनेगा A B two O four का फॉर्मूला बन जाएगा, A B two O four का फॉर्मूला थर्ड के अंदर आ रहा है, आंसर थर्ड हो जाएगा।
Next problem, the sodium metal crystallize in body centred cubic unit with the edge center, इसकी एज लेंथ दे रखी है 4.29 एंगस्ट्रॉम के बराबर दे रखी, ठीक है। आपको बताना क्या है कि इसकी रेडियस बतानी सोडियम एटम की, ठीक है। यहाँ पे बॉडी सेंटर को ऑक्यूपाई कर रहा है, तो जाहिर सी बात है बॉडी सेंटर को ऑक्यूपाई कर रहा है, तो root three A is equal to four R. आपको आर की वैल्यू बतानी है, तो root three A divide by four, ठीक है, root three A divide by four, A की वैल्यू आपके पास फोर पॉइंट टू नाइन एंगस्ट्रॉम के बराबर दे रखी है। यहाँ पे रूट थ्री की value one point seven three upon four into four point two nine, ठीक है ना। इसकी वैल्यू अप्रोक्सीमेटली वन पॉइंट समथिंग आएगी, इसको इससे मल्टीप्लाई करोगे तो अप्रोक्सीमेटली वैल्यू आएगी वन पॉइंट एट सिक्स एंगस्ट्रॉम के बराबर आ जाएगी। Next problem, CSCl crystallize in body centre cubic unit cell. देखो CSCl का जो स्ट्रक्चर होता है इसमें CS positive body के सेंटर को ऑक्यूपाई करता है, जबकि Cl minus corners को ऑक्यूपाई करेगा। तो आपको स्ट्रक्चर ये तो पता ही है कि CS plus जो होगा वो कहां पे होगा, बॉडी के सेंटर पे, ठीक है, जबकि Cl minus कहां पे होगा, सभी कॉर्नर्स को Cl minus occupy करेगा। अगर मैं इसको यहां तक जोड़ता हूं, ये दोनों आपस में टच किए होंगे, तो ये वाला आपके पास क्या है, एनायन है, और ये वाला आपके पास कौन सा है, कैटायन है। इनका जो डिस्टेंस होगा वो किसके बराबर, टोटल बॉडी डायगोनल की डिस्टेंस होती है रूट थ्री, लेकिन ये हाफ वाला पोर्शन है, यहां तक तो पूरा हो जाएगा, ये हाफ वाला पोर्शन है, तो रूट थ्री बाई टू के बराबर, इसलिए आपका आंसर कौन सा आएगा, फर्स्ट वाला आ जाएगा, ठीक है बेटा। Next problem, which type of defect has the presence of cation in interstitial site. देखो कैटायन जो है वो कहां पर जा रहा है, इंटरस्टिशियल साइट में। जब भी कैटायन इंटरस्टिशियल साइट में जाता है तो डिफेक्ट कौन सा होता है, Frenkel defect. Next problem, the position of octahedral void in FCC. आपको पता है ऑक्टाहेड्रल वॉइड के अंदर, आ, ये जो ऑक्टाहेड्रल वॉइड है एफसीसी के अंदर, एक तो सेंटर को ऑक्यूपाई, बॉडी के सेंटर को ऑक्यूपाई करता है और साथ ही साथ ए सेंटर को ऑक्यूपाई करता है। तो at every edge centre of the cube and at the body centre of the cube, answer second हो जाएगा। Next problem, how many unit cells are present in 10 gram crystal AB. आपको फॉर्मूला वेट दे रखा है 60 having the rock salt type structure, ठीक है। यूनिट सेल बताएं, सबसे पहले नंबर ऑफ मोल्स निकाल लेता हूं। नंबर ऑफ मोल्स जो आएंगे वो कितने आएंगे, 10 डिवाइड बाई 60, तो नंबर ऑफ मोल्स जो आएंगे 1 डिवाइड बाई 6 के बराबर। Number of formula unit, number of formula unit कितनी आएगी, एक तरह से 1 बाई सिक्स इंटू एन ए के बराबर आएगा नंबर ऑफ फॉर्मूला यूनिट, ठीक है ना। अब देखो रॉक सॉल्ट स्ट्रक्चर के अंदर ए बी एक यूनिट सेल के अंदर ए बी की 4 यूनिट्स होती है, ठीक है, एक यूनिट सेल के अंदर 1 यूनिट सेल के अंदर 4 ए बी यूनिट्स प्रेजेंट होती है। तो जाहिर सी बात हम ऐसा कह सकते हैं 4 ए बी यूनिट के अंदर एक यूनिट सेल है, तो एक के अंदर कितने आएगी, 1/4 यूनिट सेल। आपको पूछा क्या गया है, नंबर ऑफ यूनिट सेल, तो इतने ए बी फॉर्मूला यूनिट के अंदर नंबर ऑफ यूनिट सेल कितना है, 1 डिवाइड बाय 4 इंटू 1, यहाँ पे क्या है, one zero point six two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री, एन ए की वैल्यू, ये आपस में कैंसिल आउट हो जाएगा। तो ये वाली वैल्यू आएगी अप्रोक्सीमेटली 2.5 इंटू टेन रेज की पावर 22 के बराबर आ जाएगी। तो आपका आंसर कौन सा होगा बेटा, फोर्थ वाला हो जाएगा। Next problem, the first three nearest neighbour distance for the primitive cubic unit cell. देखो प्रिमिटिव क्यूबिक यूनिट सेल के अंदर एटम्स जो है वो कॉर्नर को ऑक्यूपाई करते हैं, ठीक है। सबसे नियरेस्ट एटम जो होगा, ये दोनों नियरेस्ट होंगे जो आपस में टच किए होंगे, तो नियरेस्ट एटम के बीच की डिस्टेंस आपके पास क्या आएगी, ए। तो फर्स्ट नियरेस्ट नेबर की डिस्टेंस जो होगी वो ए के बराबर, तो ए इसमें आ रहा है, इसमें आ रहा है, इसमें ए नहीं आ रहा, तो सेकंड गलत हो जाएगा। फिर बाद में नेक्स्ट नियरेस्ट एटम इसका कौन सा होगा, ये वाला होगा, इसकी डिस्टेंस कितनी आएगी, रूट टू ए के बराबर, और इसका नेक्स्ट जो होगा वो कौन सा आएगा, ये वाला, इसकी डिस्टेंस कितनी आएगी, रूट थ्री। तो आपका आंसर कौन सा आएगा, A comma root two A comma root three A के बराबर हो जाएगा। Fourteen problem, inter ionic distance for C S C L crystal. तो सिंपल सी बात है, R positive plus R negative की पुल की, और C S C L unit के अंदर रूट थ्री बाई टू के बराबर होती है, ठीक है, थर्ड वाला हो जाएगा। Next problem, a solid has a structure in which W atoms are located at the corner of cubic lattice, O atoms at the center of a center, Na atoms at the center of the cube, ठीक है। तो सबसे पहले मैं Na को लिख लेता हूँ, फिर W को लिख लेता हूँ और O को लिख लेता हूँ, ठीक है। ध्यान दें, W atoms are located at the corner, corner का कंट्रीब्यूशन जो होता है ना, सॉरी W को देखिए आप पहले, W यहाँ पे कॉर्नर को ऑक्यूपाई कर रहा है, तो one by eight into eight, corner का contribution one by eight, total corners कितने होंगे 8। फिर बाद में O atoms at the centre of A centre, total edges होती है 12 और कंट्रीब्यूशन होता है वन बाई फोर, ठीक है। फिर N A atoms at the centre, centre कितना होगा 1, इनका आपको निकालना है रेशियो, तो 1 रेशियो 1 रेशियो कितना आएगा 3, तो फॉर्मूला क्या बन जाएगा, N A W O three वाला फॉर्मूला बन जाएगा। तो इसका आंसर कौन सा आएगा बेटा, सेकंड वाला आ जाएगा। 16 प्रॉब्लम देखिए, if the radius of the metal atom is 2 angstrom, ठीक है भाई, रेडियस दे रखी 2 एंगस्ट्रॉम के बराबर, and its crystal structure in CCP What is the volume, आपको वॉल्यूम निकालना है तो जाहिर सी बात यूनिट सेल का जो वॉल्यूम होगा वो ए क्यूब के बराबर, ठीक है। एफसीसी के अंदर क्या होगा, root two A is equal to four R, ठीक है। यहां से ए की वैल्यू आ जाएगी four R divide by root two के बराबर। आपको वॉल्यूम निकालना है तो वॉल्यूम बराबर कितना आएगा, ए क्यूब, मतलब four R divide by root two का होल क्यूब। ए की वैल्यू आप यहाँ पे पुटअप करोगे फोर इंटू आर की वैल्यू आपके पास टू, सेंटीमीटर क्यूब में क्या आएगी minus eight upon root two का होल क्यूब के बराबर। इसको आप सॉल्व करोगे ना तो आपका आंसर क्या आएगा one point eight into ten raise की पावर माइनस ट्वेंटी टू, ठीक है। 17 problem, which one of the following scheme of the ordering closed pack sheet of equal size sphere does not generate closed pack lattice, ठीक है। कौन सा क्लोज पैक लैटिस जनरेट नहीं कर पाता? ये तो आपको पता है कि जैसे एबीसी एबीसी आता तो एबीसी एबीसी टाइप का तो हम पढ़ते ही, तो ये तो जनरेट हो जाएगा, ठीक है। दूसरा इसमें pattern ABC AC AB AC मिल रहा है, मतलब AB AC AB AC pattern, तो ये भी पॉसिबल है, ठीक है। अच्छा यहाँ पे क्या कह रहा है, ए बी बी ए, हमने A B A B pattern पढ़ा, A B A B A B A B pattern आता ना तो तो सही होता, लेकिन इसमें अगर थोड़ा सा भी चेंज किया ना, जैसे ए बी फिर बी ए कर लिया, तो ऐसा टाइप का पैटर्न पॉसिबल नहीं हो पाएगा, इसलिए ये वाला जो है किसी भी हालत में पॉसिबल नहीं होगा। तो आंसर कौन सा का थर्ड वाला हो जाएगा। अगला वाला प्रॉब्लम क्या कह रहा है, the density of lithium metal, density दे रखी अपने पास कितनी 0.53 ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब के बराबर, ठीक है। And the perpendicular distance of 110 plane from the origin. देखो 11 प्लेन की अगर बात करें तो 100 सॉरी, तो 100 मतलब एक्स एंड एक्स एक्सिस को तो इंटरसेप्ट करेगा, जबकि वाई एंड जेड एक्सिस को इंटरसेप्ट नहीं कर पाएगा, ठीक है ना। तो ये एक तरह से प्लेन कुछ इस तरीके से होगा, मतलब एक्स वाई एक्सिस के भी पैरेलल होगा, जेड के भी पैरेलल होगा, लेकिन एक्स के पैरेलल नहीं होगा, इस तरीके से होगा। और यहाँ पे परपेंडिकुलर डिस्टेंस ओरिजिन से जो दे रखी है ना, वो कितनी दे रखी है अपने पास, एक तरह से थ्री फिफ्टी पिकोमीटर दे रखी है, तो यहाँ पे थ्री फिफ्टी पिकोमीटर आएगी। और यही हम क्या मान सकते हैं, यहाँ पे ए के बराबर मान सकते हैं। तो एज लेंथ जो होगी वो कितनी आएगी, थ्री फिफ्टी पिकोमीटर के बराबर आ जाएगी, ठीक है। आपको पूछा गया L I would have following lattice, ठीक है ना। आप क्या करोगे, डेंसिटी का फॉर्मूला आपको पता ही है, Z into M divide by A cube into N A, ठीक है। डेंसिटी आपके पास कितनी दे रही है, zero point five three is equal to Z की वैल्यू आपको कैलकुलेट करनी है, आपके पास एम की वैल्यू दे रही है सिक्स पॉइंट नाइन फोर, ठीक है ना, अपॉन ए की वैल्यू थ्री फिफ्टी इंटू टेन रेज की पावर, ग्राम पर सेंटीमीटर क्यूब में दे रखा है, तो आप यहाँ पे टेन रेज पावर माइनस टेन का whole cube into N A की value six point zero two three into ten की पावर ट्वेंटी थ्री करोगे, ठीक है। इसको कैलकुलेट करोगे ना तो जेड की अप्रोक्सीमेट वैल्यू आएगी टू के बराबर, ठीक है। इसलिए ये वाला किसको ऑक्यूपाई करेगा, बीसीसी लैटिस को ऑक्यूपाई कर लेगा, ठीक है भाई।
19 problem, iron changes its crystal structure from BCC to CCP, ठीक है। तो यहाँ पे देखो आयरन जो है ना वो बीसीसी से सीसीपी में ऑक्यूपाई हो रहा है, ठीक है। When the ratio of density of BCC to the CCP, आपको बताना है डेंसिटी, एक तो बीसीसी के केस में बतानी है अपॉन सीसीपी मतलब एफसीसी के केस में बतानी है, ठीक है। यहाँ पे देखो एटम की, अ, जो रेडियस है वो चेंज नहीं करा, मेटालिक रेडियस को सेम रखा है, लेकिन ए की वैल्यू तो जाहिर सी बात है चेंज होगी। डेंसिटी का जो फॉर्मूला होता है वो आपके पास क्या आएगा, Z into M divide by A cube into N, ठीक है। दोनों केसेस में एन ए की वैल्यू सेम आएगी, ठीक है, और एम लोहा ही है वहां पे, आयरन ही है, तो दोनों सेम आएगा, तो जेड की वैल्यू में चेंज आएगा। तो पहले इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं एक तरह से Z one divide by Z two into A two का क्यूब अपॉन ए वन का क्यूब के बराबर लिखा जा सकता है, ठीक है। Z one BCC में Z1 की वैल्यू कितनी आएगी, 2 के बराबर, एफसीसी में Z की वैल्यू कितनी आएगी, 4 के बराबर, इनटू यहाँ पे आपके पास क्या आएगा ए टू मतलब एफसीसी के लिए, एफसीसी के लिए आपको पता है root two A is equal to four R, तो यहाँ से ए की value four R divide by root two लिख सकते हैं, तो यहाँ से क्या आएगा four R divide by root two का होल क्यूब अपॉन में यहाँ पे क्या आएगा four R divide by root three का होल क्यूब, क्योंकि यहाँ पे ये वाला क्या है बीसीसी का पार्ट, ठीक है। इसको कैलकुलेट करोगे तो अप्रोक्सीमेट वैल्यू आएगी 0.92 के बराबर, तो 0.92 रेशियो 1 के बराबर आंसर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉब्लम, ये सैंपल एफईओ कंटेंट, देखो एफईओ जो है ना एक पर्टिकुलर सैंपल ले रखा है, इसके अंदर Fe plus two भी है और Fe plus three भी है, और Fe plus two ninety six point one percent है, तो बचा हुआ आपके पास क्या होगा Fe plus three होगा, ठीक है। The exact formula of the, तो देखो फॉर्मूले में आप हीट एंड ट्रायल से भी कर सकते हो, वैसे पूरा सॉल्व कर भी, करके भी कर सकते हो। यहाँ पे 0.86 आ रहा है, 0.84 आ रहा है, यहाँ पे 80 आ रहा है, ये 0.98 आ रहा है। तो Fe plus two का, इसमें Fe plus two, Fe plus two का कंपोजिशन क्या है, ज्यादा से ज्यादा है, ज्यादा मतलब 96 के आसपास है, तो इसका मतलब फेवरेबल जो होगा 0.98 ओ के बराबर फॉर्मूला आ जाएगा। ये थोड़ा सा दूर जा रहा है इसलिए ये नहीं हो सकता, आपके पास ये आएगा, ठीक है ना। आप वैसे भी कर सकते हो, एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करके भी कर सकते हो, वो हीट एंड ट्रायल होगा, आपको चार ऑप्शन आपको क्या करना पड़ेगा, चेक करना पड़ेगा। चार ऑप्शन चेक करोगे तो फॉर्मूला आपके पास ये वाला मैच कर लेगा, ठीक है भाई। Next problem, in FCC second closed distance between the atoms, FCC में सेकंड क्लोज्ड डिस्टेंस निकालना। देखो एफसीसी के अंदर आपको ये तो पता है कि कॉर्नर्स पे एटम्स प्रेजेंट होती ही होती, इसके अलावा फेस सेंटर पे होंगे, ठीक है। और जो फेस का जो सेंटर वाला है वो जो है कॉर्नर से टच में होगा, और टच में होगा तो मतलब सबसे नियरेस्ट एटम ये दोनों होंगे, ठीक है ना। इनके बीच की distance root two A by two के बराबर। नेक्स्ट नियरेस्ट कौन सा होगा, ये वाला, इसका नेक्स्ट नियरेस्ट कौन सा होगा, ये वाला, और इसकी डिस्टेंस कितनी होगी, ए के बराबर। तो सेकंड नियरेस्ट क्लोज डिस्टेंस जो होगी वो कितनी आएगी, ए के बराबर आ जाएगी, ठीक है भाई।
Next problem, in a solid lattice the cation left the lattice side. Cation किसको लैटिस साइड को लेफ्ट कर लेता है and located at interstitial position, मतलब इंटरस्टिशियल पोजीशन पे आ जाता है। तो जाहिर सी बात है कैटायन जब इंटरस्टिशियल पोजीशन पे आता है तो डिफेक्ट को हम क्या कहते हैं, एक तरह से फ्रैंकल डिफेक्ट कहते हैं। The minimum distance between tetrahedral void and octahedral void. देखो आपको मैंने बताया था कि टेट्राहेड्रल वॉइड कहां पे ऑक्यूपाई होता है, बॉडी के डायगोनल पे ऑक्यूपाई होता है, बॉडी का डायगोनल ये, ठीक है, ये बॉडी के सेंटर पे ऑक्टाहेड्रल वॉइड होता है और ये कॉर्नर है और इसके सेंटर पे आपके पास क्या होगा, टेट्राहेड्रल वॉइड। आपको पूछा गया गया है octahedral void and tetrahedral void के बीच की डिस्टेंस, ठीक है ना। तो सिंपल सी बात है, ये टोटल डिस्टेंस होती है रूट थ्री है, इसका हाफ कितना होगा, रूट थ्री बाई टू, लेकिन ये इसका भी सेंटर पे होता है, तो इसका मतलब क्या होगा, ये वाली डिस्टेंस क्या आएगी, रूट थ्री बाई फोर, तो यहाँ पे क्या आएगा, root three by four distance आ जाएगी tetrahedral void and octahedral void के बीच में। आपको अगला क्या क्या, सेलेक्ट द इनकरेक्ट स्टेटमेंट। देखो CSCl यूनिट के अंदर आर पॉजिटिव आर नेगेटिव का सम जो होता है इसके बराबर होता है, सही बात है। NaCl के अंदर रॉक सॉल्ट स्ट्रक्चर में ये वाला होता है, एकदम सही बात है, ठीक है। CSCl unit 68% परसेंट पार्ट जो है वो वॉइड का है, मतलब ये तो बहुत ज्यादा है। ज्यादातर जगह पे क्या होगा, CSCl के अंदर CS प्लस कहां पे बॉडी के सेंटर पे होगा और Cl माइनस कॉर्नर को ऑक्यूपाई करेगा। मतलब ज्यादा देखा जाए तो वैकेंट स्पेस कम होना चाहिए, ठीक है, लेकिन यहाँ पे वैकेंट स्पेस को ज्यादा बता रखा है, इसलिए आपके पास क्या होगा, गलत हो जाएगा। वैकेंट स्पेस 50% से भी कम आएगा, लेकिन यहाँ पे 50% से ज्यादा बता रखा है, इसलिए आपका आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड वाला गलत हो जाएगा। फिर बाद में the second order Bragg, second order Bragg equation, आपको फॉर्मूला टू डी साइन थीटा बराबर एन लैम्बडा वाला फॉर्मूला लगाने, टू डी आपको निकालना है, साइन थीटा की वैल्यू 60 डिग्री के बराबर दे रखी है, ऑर्डर इसका कितना दे रखा है सेकंड के बराबर, और लैम्बडा की वैल्यू 1 एंगस्ट्रॉम के बराबर दे रखी है। सॉल्व करोगे ना तो डी की वैल्यू जो आएगी 1.156 एंगस्ट्रॉम के बराबर आ जाएगी। तो इसका आंसर कौन सा है बड़ा, फर्स्ट वाला आंसर आ जाएगा। 26 BO has rock salt structure, ये तो आपको पता है रॉक सॉल्ट स्ट्रक्चर NaCl, जिसका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होगा six ratio six. When subject subjected to high pressure the ratio of coordination number, simple सी बात है, अगर मैं इसको हाई प्रेशर अप्लाई करता हूँ, ठीक है, तो इसका कोऑर्डिनेशन नंबर ये CSCl टाइप का बन जाता है, मतलब कोऑर्डिनेशन नंबर एट रेशियो एट में कन्वर्ट हो जाएगा। आपको पूछा क्या गया है, हाई प्रेशर को ऑक्यूपाई किया, हाई प्रेशर एग्जर्ट किया, तो जाहिर सी बात इसका कोऑर्डिनेशन नंबर बढ़ जाएगा, बढ़ के किसमें आ जाएगा बताइए, एट रेशियो एट के अंदर आ जाएगा।
27 अगला क्या करते हैं, in ABC ABC packing if the number of atoms in unit cell is n then the number of tetrahedral void. देखो जितने नंबर ऑफ एटम्स होते हैं टेट्राहेड्रल वॉइड उसके जस्ट डबल होते हैं, तो नंबर ऑफ एटम्स n दे रखे तो टेट्राहेड्रल वॉइड कितने होंगे, 2n के बराबर। 28 the edge length of FCC cell of ionic substance is, मतलब ए की वैल्यू दे रखी है 508 पिकोमीटर के बराबर। If the radius of cation is, इसमें कैटायन की रेडियस दे रखी है अपने पास कितनी, 110 पिकोमीटर के बराबर। The radius of anion, anion की रेडियस पता नहीं, rock salt structure, rock salt structure के अंदर क्या होगा, कैटायन प्लस एनायन का सम होगा ना वो ए बाई टू के बराबर होगा, ठीक है। कैटायन की रेडियस 110 दे रखी, एनायन की आपको निकालनी, और ए की वैल्यू कितनी दे रखी है 508 डिवाइड बाई 2 के बराबर। 508 डिवाइड बाई 2 करोगे तो ये 2 टाइम्स, 5 टाइम्स एंड 4 टाइम्स। अपन को एनायन की रेडियस निकालनी तो आप क्या करोगे, इसको इधर लेके आओगे तो 254 माइनस क्या करोगे 110, तो 4, ये वाला कितना होगा 4, 114, तो यहाँ पे कितना आएगा 114 पिकोमीटर के बराबर आ जाएगा। Next problem, to get N type of semiconductor. N type of semiconductor बताने के लिए जाहिर सी बात है एन टाइप ऑफ सेमीकंडक्टर तब बनाए जाते हैं जब डॉप्ट किया जाता है सेमीकंडक्टर को 15 ग्रुप के एलिमेंट के साथ, और 15 ग्रुप के एलिमेंट में कौन सा आ रहा है, आर्सेनिक आ रहा है, तो सेकंड हो जाएगा। 30 वाला number of total number of atoms इतने दे रखे बीसीसी के अंदर, ठीक है। अच्छा एक यूनिट सेल दे रखी है ना, एक यूनिट सेल के अंदर नंबर ऑफ एटम 2 होते हैं बीसीसी के अंदर, और नंबर ऑफ एटम्स पूछे हैं यहाँ पे यूनिट सेल दे रखी है, यूनिट सेल कितनी है 12.08 इंटू टेन रेस की पावर 23 यूनिट सेल के अंदर नंबर ऑफ एटम्स बताने, तो एक के अंदर 2 है तो इस, इतने में कितने आएंगे, 2 से मल्टीप्लाई कर लोगे तो यहां से आपके पास क्या आएगा 24.16 इंटू टेन रेस की पावर 23। नेक्स्ट, ये वाले जो प्रॉब्लम है इंटीजर वैल्यू वाले प्रॉब्लम है, ठीक है भाई। यहाँ पे आपको बताना है फर्स्ट प्रॉब्लम क्या कर रहा है, the number of correct statement in following, correct statement बताना है। The crystalline solid have long range order, एकदम सही बात है। क्रिस्टलिन सॉलिड आर आइसोट्रोपिक, ये गलत बात। क्रिस्टलिन सॉलिड जो होते हैं वो एनिसोट्रोपिक नेचर शो करते हैं। Amorphous solid are sometimes called solid solid, एकदम सही बात है, ठीक है। डी वाली बात क्या है, amorphous solid soften over range of, of temperature. Amorphous solid जो है एक पर्टिकुलर फिक्स टेम्परेचर पर मेल्ट नहीं होते, एक टेम्परेचर की रेंज के अंदर मेल्ट होते हैं, ठीक है ना। तो ये वाली बात भी सही है। Amorphous solid have fix definite heat of fusion, गलत बात। फिक्स वाले कौन रखते हैं, एक तरह से क्रिस्टलिन सॉलिड जो है इनकी हीट ऑफ फ्यूजन की वैल्यू क्या होती है, फिक्स होती है। तो आपके पास करेक्ट स्टेटमेंट कितना हो गया, 3 के बराबर, तो आंसर कितना आएगा, थर्ड।
Second problem, the total number of voids in unit cell of FCC. एक बात ध्यान रखें, नंबर ऑफ एटम अगर एन है तो टेट्राहेड्रल वॉइड कितने होंगे, टू एन के बराबर, और ऑक्टाहेड्रल वॉइड कितने होंगे, एन के बराबर, और टोटल नंबर ऑफ वॉइड कितने होंगे, थ्री एन के बराबर, ठीक है। अब देखो एक यूनिट सेल किसकी, एफसीसी की। एफसीसी की यूनिट सेल में नंबर ऑफ एटम कितने होते हैं, चार होते हैं। तो जाहिर सी बात है total number of tetrahedral void कितने होंगे, तीन एन मतलब थ्री इंटू फोर बराबर कितना है, ट्वेल्व के बराबर। तो इसका आंसर कितना है, ट्वेल्व के बराबर, ठीक है। Next problem, the total number of void. अच्छा, एचसीपी थ्री डी लैटिस के अंदर नंबर ऑफ एटम्स कितने थे एक यूनिट सेल के अंदर सिक्स, तो number of total number of void कितने होंगे, थ्री एन के बराबर, तो थ्री इंटू सिक्स बराबर कितना आएगा, एटीन के बराबर आ जाएगा, ठीक है। Next problem, the coordination number of CS plus ion in CSCl compound. देखो सीएससीएल के अंदर सीएस प्लस वन जो है वो बॉडी सेंटर को ऑक्यूपाई करता है, और बॉडी सेंटर का कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होता है, एट, तो इसका आंसर कितना आएगा, एट के बराबर। In CF, CF two unit the coordination number F minus two, CF, C A F two के अंदर एफ माइनस जो है टेट्राहेड्रल वॉइड को ऑक्यूपाई करता है, और टेट्राहेड्रल वॉइड का कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होता है, चार, इसलिए आपका आंसर कितना आएगा, चार। Next problem, the radius of Ag plus, इसके अंदर कोऑर्डिनेशन नंबर एजी प्लस का निकाल तो आप क्या करोगे, एक तरह से रेडियस रेशियो निकालोगे, ठीक है ना। तो ये कितना one twenty six divide by two one six, इसकी वैल्यू अप्रोक्सीमेटली जीरो पॉइंट फाइव के आसपास आएगी, ठीक है ना। अगर वैल्यू zero point four one four से लेकर जीरो पॉइंट सेवन थ्री टू के बीच में हो तब कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होता है, सिक्स के बराबर। ये वाली वैल्यू इसके बीच में आ रही है, इसलिए इसका कोऑर्डिनेशन नंबर जो होगा वो कितना होगा, सिक्स के बराबर हो जाएगा, ठीक है। Next problem, the number of correct statement about ferrite. देखो फेराइट का जो फॉर्मूला होता है ना वो क्या होता है, A B two O four होता है, जिसमें ए जो होता है वो डाइवेलेंट होता है और बी क्या होता है, ट्राइवेलेंट होता है, ठीक है। तो पहला वाला फॉर्मूला तो गलत होगा, फर्स्ट स्टेटमेंट गलत। सेकंड क्या है, these possess anti spinal structure, सही बात है। M G F two O four ferrite, एकदम सही बात है, ये इसी स्ट्रक्चर को फॉलो कर रहा है। और ए प्लस टू प्रेजेंट होता है किसके अंदर, ऑक्टाहेड्रल वॉइड के अंदर, ये भी बात क्या है, सही। तो total number of right structures कितने होंगे, तीन के बराबर। Next problem, the number of carbon atoms per unit cell of the diamond. Diamond basically ZnS जैसे स्ट्रक्चर होता है जिसमें डायमंड कॉर्नर को ऑक्यूपाई करेगा एफसीसी के और साथ ही साथ अल्टरनेट टेट्राहेड्रल वॉइड को ऑक्यूपाई करेगा। तो मतलब कार्बन एफसीसी को तो ऑक्यूपाई करेगा, तो एफसीसी में नंबर ऑफ एटम्स कितने होते हैं, चार, और alternate tetrahedral void, total number of tetrahedral void कितने होंगे, एट के बराबर, लेकिन अल्टरनेट को ही ऑक्यूपाई करेगा तो फोर आ जाएगा। तो total number of carbon atoms कितने होते हैं पर यूनिट सेल, एट के बराबर आ जाएगा। तो इसका आंसर कितना आएगा, एट के बराबर।
Next problem, the vacant space in BCC. तो बीसीसी की पैकिंग एफिशिएंसी जो होती है ना वो कितनी होती है, 68% के आसपास, ठीक है। तो वैकेंट स्पेस कितना होगा, 100 माइनस 68, मतलब कितना होगा, 32% हो जाएगा। तो आंसर इसका 32 आएगा। Next problem, the inter atomic distance between, देखो यहाँ पे सीसी के बीच की डिस्टेंस दे रही है 154 पिकोमीटर के बराबर। इसका मतलब क्या होगा, अगर इसकी रेडियस आर मान लो, इसकी रेडियस आर वन, तो टू आर बराबर कितना होगा, 154, मतलब आर की वैल्यू कितनी आएगी, 154 डिवाइड बाई 2, मतलब एक तरह से 77 के बराबर आ जाएगी, ठीक है। दूसरा S I C, S I C के बीच की डिस्टेंस 188 दे रखी, ठीक है। अब इसकी रेडियस तो मैंने आपको बताई दी आर, और इसकी रेडियस को मैं कैपिटल आर मान लूं, तो आर प्लस आर की वैल्यू जो है ना 188 के बराबर दे रखी, ठीक है। अब आपको कैपिटल आर की वैल्यू निकालनी, प्लस आर की वैल्यू 77 इज इक्वल टू कितना आएगा 188, तो यहां से आर की वैल्यू आएगी 111 पिकोमीटर के बराबर। अब आपको पूछा क्या गया एटॉमिक रेडियस, एटॉमिक रेडियस अपने ऐसे के निकाल दी 11, लेकिन आपको पूछा गया एक्स बाई थ्री की वैल्यू भी पूछी, मतलब 111 डिवाइड बाई 3 मतलब कितना आएगा 37 के बराबर। तो आपका आंसर कितना होगा बड़ा, 37 के बराबर आ जाएगा, ठीक है। Thank you very much.